Good morning, sorry, good evening, कैसे हो बच्छो, चलो भई, आज हम पोर्टफोलियो खतम करते है, बडे दिनों से इन्तिजार था आपको भी पोर्टफोलियो मैंजमेंट के रिवीजन का और पोर्टफोलियो मैंजमेंट का रिवीजन अब आपके सामने है और पहली बात अच्छे समलो, इसमें कुछ complete है हां लेकिन एक बात है कुछ बच्चों के comments भी आते हैं कि sir classes तो है आपके 35 गंटे कम से कम 35 गंटे और sir ये portfolio 3-4 गंटे में हो जाएगा बिल्कुल सही और फिर बोलते हैं कि sir जो चीज classes में है वो तो revision में सब कुछ तो cover नहीं है बैटे कैसे cover हो सकता है आप खुद समझदार हो cover कैसे होगा सब कुछ cover कर दूँगा मैं 35 गंटे का लेकिन मैंने वो चीज cover कर रखा है जो आपके practice manual में सारी चीजे concept सारी चीजे questions नहीं हो सकते कुछ concept ऐसे जो मैंने extra करवा रखे वो exam में आ भी सकते नहीं भी आ सकते कह नहीं सकते पर practice manual में एक आथ question है तो वैसे मैंने थोड़ा सा जो कभी कभी ना के बराबर आने के chances से उसको भी मैंने class में cover करवा रखा भगवान न करें वो concept आ गया तो तो अगर आप सोच रहे सर 35 घंटे हमारे खराब होगे नहीं बेटे आपने जो तैयारी की आपने जो मेहनत किया है वो आपके काम आईगी इतना समझ लो आपने कुछ भी irrelevant देंग पड़ा और सर बाकी जो चार घंटे पड़ा है बिट्टे चार घंटे तो ऐसा है कि चलो जल्दी जल्दी रिविजन हो जाए बस पात खता में तीन-चार घंटे जो लगने वाले और रिविजन में उन बच्चों को ज्यादा हैल्प होगी मदद होगी जिन्होंने मेरी क्लास अल्रेडी करके रखी हुई है क्योंकि उनके जो वो कॉपी खोलेगे ना तो रिविजन भी उसी सिक्वेंस में ठीक है ओके बाकी एक चीज और याद रखो कि कि जो भी कॉंसिप्ट समझ में आ रहा आल्मॉस्ट में डिस्क्रिप्शन में लिंक देख कर रहूँ है डिटेल में समझना तो डिस्क्रिप्शन में जाकर एक बार चेक करोगी तो जरूर मिलेगा ठीक है सर श्टार्ट करें पोर्ट होता क्या है कैसे समझाओ पर क्या-क्या हमने डिस्क्रिप्शन किया करना है नहीं किया था यह डिस्क्रिप्शन किया था कि modern portfolio sorry portfolio management में हमें पढ़ना क्या-क्या है एक तो पढ़ना था part number one modern portfolio theory capital market theory ACAP आर्बिट्रेस प्राइसिंग theory efficient market hypothesis and portfolio rebalancing सर और एक भी तो पार्ट होता था सार ऑप्टिमाइजिशन model पाट पी-एम ने ना पी-एम में पहले एक ही question था प्रैक्टिस मेन में और वह question delete कर दिया गया तो मैं assumption ले रहा हूं कि वह हट गया डिलिट कर दिया ना तो SM में पी-एम में भी था तो उन्होंने हटा दिया तो मैं एजिंग कर रहा हूं कि हटा सिलेबस से हट गया करके फिर भी मैंने करवा दिया भगवान ना करे अगर आपके पास time है तो देख लिजेगा पाकि अब वो हमारे लिए relevant नहीं है हाँ वो relevant नहीं है 100% पर किस्मत अगर खराब रही और वो ही आ गया तो मैं कुछ नहीं कर पाँ ठीक है सर तो हमें इन पार्ट में discuss करनी है और सबसे पहले जो बात करनी है वो बात किसकी करनी है modern portfolio theory कौन भाई साब लिखा है Markovic और Markovic कहता क्या है सर पहली बात portfolio क्या है portfolio का मतलब एक जगा पैसा लगाना है कि अलग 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 जगा हम पैसा लगाएंगे एक जगा उससे होता क्या इसलिए हमें अपना fund divergify करना चाहिए ठीके बाद समझ में आती है तो बात ठीक है यह हो गया ना portfolio अलग अलग जगा पैसा लगाना है बोले नहीं अब अगर आप मारकोविड जा रहे है और मारकोविड जी ने कहा कि सर जी दो ऐसी जगह पैसा लगाना अगर आप दो इस टॉक में पैसा लगाना है जिसका आपस में को रिलेशन नेगेटिव होना चाहिए यही बात हुई थी मैंने एक एक्जामपल भी दिया था आइस्क्रीम बिजनेस और उलन क्लॉट्स तो बोले जो अगर आप दो ऐसे श्टॉक में पैसा लगा रहे है जिसका आपस में रिलेशन सिप को रिलेशन नेगेटिव है तो ब रिस्क जो है वो कम हो सकता है reduce हो सकता है यही बात यहां लिकावा portfolio is defined as bundle of security ठीक है the whole purpose of MPT is to explain benefit of diversification that is risk reduction और Markovic ने यह कहा है कि रिस्क को reduce कर सकते है किसके थ्रू divergification के थ्रू पर यह जो रिस्क है वो किसपर depend करता है यह रिस्क डिपेंड करता है अपन correlation जितना correlation कम होगा, जितना correlation minus होगा, उतना risk कटेगा, ये बात Markovids ने समझाया, ठीक है जी, समझ में आ गया, आगे क्या करना है, बुले लेकिन, ये तो अधा introduction, point number 2, बुले ठीक है जी, आप सब कुछ कीजिए, risk कम कीजिए, लेकिन आपको सबसे पहले, portfolio का return और risk निकालने से आपको single stock का return और risk निकालना पड़ेगा, ठीक है भी, तियार है, अब single stock का expected return और risk निकालना, single stock का, तो सबसे पहले, data कौन सा दिया है, past का data दिया है, कि probability दिया है, अगर past का data दिया है, तो उसको हम बोलते थे, x post data, अगर probability दिया है, तो उसको हम बोलते थे, x anti data, तो अगर past का data दिया है तो हम सबसे पहले expected return कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले आपको past का return निकाल कर दे दिया तो well and good पर return नहीं दिया market price बगेरा दिया है तो सबसे पहले हमें past का return निकालना पड़ेगा और जो past में हुआ वही future में भी होगा तो हम past का क्या करेंगे average और फिर हम क्या निकाल लेंगे expect return अच्छा holding period return का formula क्या था change in price plus income divided by beginning price यह बात हमको समझ में पहले भी आ चुके थे आज पास्तों का शेर यह ठीक है बाद में समझ में आ जाएगा यह हो गई हमारे income यह capital appreciation यह income और यह होगे beginning price यह percentage में निकलेगा और फिर जो भी past का return निकलेगा 12% 15% 20% उसका करेंगे average तो यह जाएगा और फिर क्या निकालेंगे deviation और standard deviation का formula मैंने detail समझा रखा concept समझा रखा example के तुरू और समझा दूंगा यह तीन steps follow करना पड़ेगा on the basis of past rate कि आगे आगे एक example लिया मैंने और example यह था example number one कि आपको अपनी copy में देखना आपकी copy में already लिखा हुआ है closing price यह 500-530 तो ठीक है ना बेटे अब इसको ठीक समझो अगर मैं कहता हूँ 2001 का return निकालना के निकल ही नहीं सकता 2001 का return कभी ने निकलेगा अगर 2002 से क्योंकि 2001 के लिए opening price तो हमको मालूम ही नहीं है अब 2002 में check करो कि बोलो कितने रुपए से बढ़ा एक तो सार हमारा शीर है 30 रुपए से बढ़ा और सर हमको 15 रुपए डिविडेंड मिला तो हम कितना कमाए बिटे इस साल हम कमाए 45 रुपए और कितने पर पास्तों बिगनिंग प्राइज लेना पड़ेगा वे इस तरह से आप क्या निकालते जाओगे एन्वल रिटर निकलते जाओगे सर सुनो बैटे जो रिविजन कर रहा है सर ऐसी आप इसका भी कैल्कुलेटर में बताओ इतना मैं करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा जैसी में एक का मैंने आपको समझा दिया तो आने आप वीडियो पाउस कर दीजिए और आगे क होता तो हर बार कैल्कुलेटर चलाता हर बार कैल्कुलेटर चलाते से एक तो कैल्कुलेटर की स्वीड बढ़ेगी दूसरी किया मुझे फटा-फट से फटा-फट से समझ में आने लगेगा लेकिन जब मैं रिवीजन करवा रहा हूं तो मेरे पास टाइम का प्रॉब्लम है मैं सिर्व एक का समझा दूगा कि इस तरह से निकला ऐसे आगे वाला आप वीडियो पाउस करके कैलकुलेटर चला कर आप देखोगे ठीक ठीक है यहां से मिलाते जाओगे आंसर हो सकता मुझसे कैलकुलेशन मिश्टेक हो गया होगा तो मजब आएगा ठीक वैसे मुझसे बहुत होता है मुझे बच्चे फोन करें बहुत ज्यादा क्या क्या निकला आपका यह सर एन्वल रिटर निकला क्या 2001 का निकल सकता था सवाली पैदा नहीं होता क्यों क्योंकि उसकी बिगनिंग प्रेज नहीं इस तरह से क्या निकलेगा एन्वल रिटरन ठीक अब अगले एक्जामपल में मैंने एन्वल रिटरन निकाल ही दिया मान लो 2001 का 10 परशन 15 परशन माइनस पाच परशन 20 परशन तो बता यह एक्सपेक्टर रिटरन क्या होगा सर एक्सपेक्टर रिटरन मतलब इस इस तरह से कि 10 प्लस 15 माइनस पर ऐसे भी कर सकते हो दिक्कत की बात नहीं है पर बिटे टेबल बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा टेबल बनाना पड़ेगा और टेबली बनाना हमने सीखा है और यह एक टेबल में हम क्या-क्या निकालेंगे इस टेबल में हम एक्सपेक्ट रिटन भी निकल लेंगे और इस टेंडर्ड डेविशन भी निकलेंगे डेटा क्या दे रखा पास साल का 1235 एक्स दे रखा तो इन सबकों मेंने जोड़ा तो कितना है 65 और 65 डिवाइट तो कितना वर्शन डिटन आ गया 13 पर्शन डिटन आ गया यहां तक ठीक है अब डेव हम सरे डेविशन क्या होता यह होता है की फ्यूचर में क्या थर्टीन बेशन आ एगा नहीं कि आ कमज़स्धा भी हो सकता है कैसे निकालोगे इस टैंड ersky जो तूप में डेविट हुआ वही फ्यूचर में भी होगा अब यहां चेक करो यहां 10 13 एवरेज कितना या 13 जबकि एक्शुल कितना है तो 10-13 कितना जाएगा माइनस 3 कितने का डेविशन हो गया मैं एक्स माइनस एक्स बाइफ 15-13 कितने का डेविशन है 2 और यह मैंने चलाना आपको सिखाया इस स्पीट से मेरे ख्याल से आता होगा अगर आपको पॉर्टफोलियो में चलाना नहीं आता तो फिर फस होगे है माइनस 5-13-18 यह आ गया एक्स माइनस एक्स बार फिर मैंने गा इसको जोड लीजिए डिवाइड़ वाइड़ वाइव कर दीजिए तो इस्टेंडर डेविशन आ जाएगा इसको जोड़ने से डिवाइड़ लेंगे और डिवाइड दर बाइड भाइड वाइड वाइड यह जाएगा मेरा स्टेंड़ डेविशन आ गया तूपरसान इसको जोड़ने से डिवाइड़ वाइड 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 पार्शन इसका मतलब क्या था इसका मतलब यह था कि रिटर था ईगधा फ्यूचर में पर दोपर्शन 친ला अप पर समस्या क्या थे ? जब हम इसको टोटल करोगे तो क्या आता था ? zero आहि था कुछ कंग है कुछ जादा धोनों को जोड़ोगे तो zero आयगा तो क्यों क्यों, multiplic माइनश का सईनु इसको हटाने के लिए हमको क्या करना वरता था ? square और square किया तो यह आ गया और स्पाइल सबस्सक्राइब करना पडिये 4 और Sellos फिर्ट इस सब्सक्राइब है क्या करना पड़ेका स्क्वायर रूट तो इस इंड्डरेविशन को मुझे तो definition समझा रखा है कि यह था किसका single stock का किसके basis पे on the basis of past data अब बात कर रहा हूं on the basis of probability probability आपको अच्छे से आता मुझे ज़्याद explain नहीं करना कैसे करोगे expect return summation of pro x into probability से multiply करो और standard deviation बस एक बात कसम खाना गलती कहा होती है गलती होती हम divided by n कर देते बहीं divided by n होगा नहीं क्योंकि probability से multiply हो रहा है एक आध example था यह था written और यह थी probability ठीक है इसके basis पर हमने कोशन किया सबसे पहला column आएगा P फिर X और फिर मालूम है क्या करना पड़ेगा आपको इन दोनों को multiply करनेंगा तो यह आजाए का 14 बच्चे क्या करते सुनो बैठे यहां बच्चे क्या करते गलती हमें बता रहा हूं पिपर चेक करो ना मझे समझ में आ रहा है बच्चे यहां तक तो बहुत सहीं जाते और फिर डिवाइड़ वाइफ और कर देते भाई क्यों कर रहे हैं डिवाइड़ वाइफ और मुझे समझ में नहीं आ रहा जब प्रोबैबिलिटी दिया तो कसम खालो कभी भी डिवाइड़ वाइड़ वाइफ और नहीं होगा ओके सांब फिर क्या किया वही एक्स माइनस एक्स बार पक्का इसका एवरेस करोगा मतलब इसको प्रोबैबिलिटी से मल्टिप्लाई करके टोटल मारोगे तो क्या जाएग यहां समेशन ऑप एक्स माइनस एक्स वार स्क्वेर इंटो प्रोबैबिलिटी वैसे इसको क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है वैरियंस वैरियंस अब सिक्यूरिटी स्क्वारूट की कर दिया तो यह क्या गया इस्टेंडर आविशन पक्स इंपल था कितना इंट्रोडेक्शन किया दूसरे मैं एक्सपेक्ट रिटर रिस्क और सिंगल इस्टॉक पड़ा और एक चीज है इस इस को एफिशेंट ऑफ वैरियेशन रिटन के इसाब से हमने कौन सा से क्रिदना चाहिए जिसमें रिटन जादा है और रिस्क के सबसे जिसमें रिस्क कम ह एसा हो जाता है कि जिस इसक अभी-कभी नहीं 90% के सिसमें जादा रिटन मिलेगा तो रिस्क भी जादा कम रिटन तो रिस्क भी कम तो इसके लिए आया को एफिशेंट अफ वैरिशन को एफिशेंट वैरिशन का फॉर्मॉला इस्टेंडर डिविशन बाय एक्स बार यह क् आता था मान लो इस्टेंडर डिविशन आया चलो जी कुछ कोश्यंस है जो मैं यहां करवा रहा हूं थोड़ा स्पीट से काम होगा कोश्ट कितना है 120 डिविडेंट है कि ने नो डिविडेंट और पॉसीबल प्राइज दे रखा है 115 120 यह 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 नहीं है यह फर्स्ट यह में ही 120 से 115 भी हो सकता 120 से 120 भी हो सकता 120 भी हो सकता है 120 से 130 भी हो सकता फ़र्स्ट यह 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 घे प्राइज होसकती डिविडेंट है और उसकी प्रह्म सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा रिटन जो हम निकालेंगे 115-120 और सेकेंड यह नहीं है मैं फिर से वह रहा है 120 मैंने comparison कभी भी cost से ही करेंगे अगर यह यह होता कि first year में यह second year में यह third year में है तो फिर मैं इस तरह से comparison करता है इस तरह से क्या निकल जाएगा आपका return हर साल का अगर एक बार return निकल गए एक बार probability है तो फिर तो कुछ बचा ही नहीं फटा फट से क्या करेंगे हम expect return निकाल लेंगे px करके यह क्या निकल जाएगा expected return और फिर x-x bar करेंगे x-x bar square into probability करेंगे कसम खालो divided by कुछ मत कर देना उसका square root प्राइस फिर आज का प्राइस फिर एक साल का तीसरा प्राइस फर्ष्ट इयर गई था चलो जी आगे चल रहा है कि यह एक कोश्चन उठाया था इस टॉक आप ABC लिमिटेट प्रिजेंट ली अभी कितने का विकरा है सर बले सर अभी यह हजार रुपय का का चलो अभी प्राइस क्या क्या हो सकता बोले 800 भी हो सकता 80 बेंट 40 भी मिल क्या सकता है 1400 हो सकता 7ű मिल सकता इसका मतलब और This & 7 सबन सकता इस का मतलब यह हूआ कि पिछले कोश्चन में डिविए एंट यह नहीं इस question में dividend भी है तो कोई बात नहीं रिटन निकल जाएगा तो बोलो रिटन कितना हो सकता है माइनस 16% भी हो सकता है 25% भी हो सकता है and 47% भी हो सकता है जब यह मिल गया probability मिल गया तो फिर तो वही बात हो गई वही कहानी तो क्या story हो फिर वोई table बनेगा और यह table में तो अब हम सायद expert हो चुके please मैं मैं फिर से बोल रहा हूं कि मैं जो हूं वो थोड़े speed से ही चलूँगा क्योंकि पिछले जो दो lectures है उसमें बच्चों ने कहा कि तो साथ थोड़ा concept समझाने पर ज्यादा focus मत करूं वो concept हमको आता है आप बस revision कर वाओ that's it concept आप समझा रहो वी टॉप portfolio कि वह हमें आता है सर आफटा ठीक है जी वैसे करूं अगर मैं कहूं मेरे दो टाइप की students है एक मेरे YouTube वाले बच्चे और एक जिन्होंने मुसे class लिया तो 90 पर जिन्होंने मुसे class लिया वो यही बोल रहा है कि सब थोड़ा speed बढ़ाई है यह आप concept समझाते concept आपको था YouTube वाले बच्चे कहीं ना कहीं उन्होंने class लिया होगा तो उनको भी concept आता है यह मैं एजूंग कर रहा हूं ठीक है सर यह तो हम बना लेंगे आपको दिक्कत नहीं हमें और एक example है अब इसमें क्या था लिखा था शियर करेंटली ट्रेडिंग ठीक है बही 1180 और EPS दिया है 40 रुप और बोले यह हो सकता है यह probability दिया price earning ratio दिया तो आपको पता भी है price earning ratio सर मर्जर पढ़ा है detail में आप price earning ratio हाँ पर इतना समझो EPS को multiply करोगे price earning ratio से तो क्या आजाएगा आपका market price मतलब market price market price market price market price टिक तो वही मैंने काम किया है मैंने EPS को multiply किया तो market price अभी कितने में trade हो रहा है 1180 EPS into market price EPS into price earning ratio तो price 1000 भी हो सकता 1500 भी हो सकता 1200 भी हो सकता 800 EPS into market price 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 फिर ना किसी बच्चे का doubt आया था इस question सर ठीक है ना यह तो हो गया एक साल बात का price सर डिविदेन भी तो मिल रहा है सर जी डिविदेन कहां से मिल रहा है सर EPS दिया तो है EPS EPS बिटे मैं shareholder मुझे company क्या कमा रही उससे मतलब नहीं मुझे dividend कितना मिला मतलब है EPS मेरी कमाई नहीं है EPS निकाला गया है company के पॉंट इवरे से हाँ अगर डिविदेन होता तो मैं पक्का डिविदेन ले ले था ठीक है तो अब उस हिसाब से यहां क्या निकल जाएगा return यह तो पता गैरस वस्ती मैनस हजार मैनस गैरस वस्ती उससाब से निकल जाएगा यह return यह return यह return यह return और probability आपको दिया है पॉइंट 2.3 जब यह निकल गया है तो इसके बाद क्या हमारा वही वाला काम चल रहा है फिर तो वही टेबल बनाएंगे एक्स को प्रोबाइबिलिटी से मल्टिप्लाइए करेंगे पी एक्स आएगा यह आएगा स्क्वेर करोगे तो इसमें कोई खास बात नहीं है इट मेंस हर कोश्चन में थोड़ी थोड़ी बात ते है पर छोटी सी बात रहती है बाकी सारा कोश्चन मनझा थो छोटी सी बात मैं आपको समझा रहा हूं हर कोश्चन में ठीक है दूसरा सर हमने किया expected return and risk of single stock, बिल्कुल, वो किस basis पे एक तो किया सर, on the basis of past data, और क्या किया on the basis of probability, और बीचे हमने coefficient of variation भी पढ़ा था, जिसका formula था standard deviation divided by x bar, एक बात और, बच्चे मुझसे बोलते, सर एक चार्ट देदो, formula, formula एक bit, क्या करोगे formula लिखकर रट्टा मारके, मैं आप से please यही बोल रहा हूं, एक बार concept समझ लिया ना, अच्छे से, तो यह chart और यह formula, यह सब कोई काम नहीं आने आने आला, बच्चे क्या बोलते, exam से आखरी दिन पहले या फिर exam से दो हंटे पहले सर पूरे formula देख लोगे, पर क्या करोगे देखके, जब आपने सुरू से concept नहीं समझा और last में वो chart यह formula देख लोगे, तो कहुंसा तीर मार लोगे, भई यह बात समझने की कोशिश करो, आप concept समझो, formula से मतलब नहीं है, और हो सकता है, एक आपाजी में पढ़ने का बहुत ज्यादा लॉस होता है, ठीक है, और कैसे, expected return of portfolio करना है, सर्फ expected return of, weighted average नहीं भाई, बात खतम, it means stock A का return देगा, उसका weight देगा, stock B का return देगा, उसका weight देगा, देखते हैं, यह एक example दिया था, ABC, पैसा लगा 5000, 3000, 2000, और expected return दिया हुआ है, औ और क्या मांगा, expected return of portfolio, पहले तो मैंने concept समझाए कि देखो भाई, पाच लाग पे हमारी इतने की कमाई हो रही, तीन लाग पे इतने की कमाई हो रही, तोटरम लाग इतने की कमाई हो रही, और इतने की कमाई हो रही, दस लाग की, 16.1%, जबकि हम क्या सीधा-सीधा निकालते यस, पाच लाग इंटू 20, सब 20% की 20, बैटे 20, क्योंकि मैं इन्टू 100 नहीं लगाने वाल हूँ, पाच लाग इंटू 20, 3 लाग इंटू 15, 2 लाग इंटू 8, divided by 10 लाग, तो यह आ गया 16.1%, पर, हो सकता है कि आपको टेबल में बनाना बड़े, बड़ा कोश्चन हो, अगर 10 लंबर का कोश्चन है भाई, तो फिर ऐसे एक लाइन में काम खतम नहीं होगा, क्या आपको टेबल यूच करना पड़ेगा, यस, और टेबल क्या होगा, कुछ नहीं बेटे, ABC, और एमाउंट है, वेट लिख लिए, 0.5, 0.3, 0.2, इस स्पेसिफिक रिटन लिख दिया, औ तो यह आगए, एक स्पेसिफिक रिटन, तो यह आगए, एक सिसपे क्रिटन लिख गरण, पॉर्ट करना पॉर्टफोलिय, सर्छ रिटेबल हमने उलरी जए रहीं बढ़ा था, यह जब आपप सिए IPCC में थे, याए prep, सिया रेल थे, ctyp, तब आपने सिक्षिक रिग जच क कर रहे हैं तो यह काम आने वाला है एकस्पेक्ट रिटन अपे इंट वेट आप ठीक है सरी तो वेटेड है यही वाला हो गया है यस कुछ थोड़ी नहीं बीस इंटू पांच बंद रहे हैं तो और एक साथ हमने प्लस कर दिया तो कितना आ गया 16.1 पर्शन सिंपल एकस्पेक्ट रिटन पोर्टफोलिय ऐसा हो यह नहीं सकता कि आपसे बने न है चलो और एक दो एक्जांपल करवाए हूं ताकि थोड़ा सा कॉन्पिडेंस आ जाए यह बीस दिया यह बारा दिया पॉइंट सेवन पॉइंट थी दिया तो मल्टिप्लाई करो आंसा न बच्चों ने मुझसे क्लास किया उनके लिए दिक्कत नहीं होगी पर जिन्होंने क्लास नहीं किया प्लीज इसको न आप इग्नोर कर देना जो एक्जांपल नंबर है ना कभी आपको फोर दिखेगा उसके बास सीधा एड दिख जाएगा क्योंकि मैंने जो काम की एक्जा परशन दिया और किसी का वेट नहीं दिया पर प्लीज इस तरह से बनाये की एकस्पेक्टल डीटन आप पोट्फोलियो कितना आ गया 17.6 परशन तो बताइए ऐ में कितना पैसा लगा होगा बी में कितना पैसा लगा ओगा कि एकस्पेक्टल डीटन ओब पोर्टतुलियों आया है 17.6 फॉर्मूला लिखा क्या हमको यह पता है यस यह भी नहीं पता लेकिन एक बात दो ही स्टॉक है और वेट का टूटल क्या होता हूं तो एक को मैंने वेट आप ए ले लिया तो दूसरे को क्या लूँगा मैं वन माइनस वेट आप ए ठीक है जी ओके और बस फिर तो आप मैंस में एक्सपर्ट हो और उस हिसाफ से वेट आप ए कितना आया 0.7 और वेट आप बी कितना आया 0.3 सर यह कहीं काम आएगा यस आगे मैं करवांगा ना आपको आर्बिट्रिस प्राइसिंग थियरी APT वहां काम आएगा ठीक है तो अब हो गया हमारा एक्सपेक्टर रिटन आप पॉर्टफोलियो खत्म अब जो मारकोवेट्च है जुन्होंने MPT बनाया है और जुन्होंने जो फोकस किया वो किस पर किया है को रिलेशन पर तो अल्टिमेटली उसी की वो वाली को रिलेशन वाली बात समझना हम कि अमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि यह रहा कोंको रिलेशन को रिलेशन हम तोतल मिलाकर तीन-पॉइंट नहीं ंपढ़ेंगे पहला क्या पड़ेंगे मिनिंग मिनिंग को बढ़डा है तो दूसरा का भी बढ़डाti calor offense एक कम हो रहा हा तो दूसरा भी कमो tout Don't call to co likes an positive correlation एक Direction में movement होता लेकिन एक बढ़ाई还是 और दूसरा कमो Alright this is a negative coalition or correlation पे ही तो पुर 빵 modern portfolio theory डी पैंट है तो सब से रिखते हैं Mini relationship relationship लिखा correlation is a strength of relationship between two variables correlation किस किस के बीच में होता minus 1 से plus 1 के बीच में क्यों होता ये मैं आपको समझा चुका हूँ correlation के concept में ठीक है sir in portfolio management we will discuss three types of correlation portfolio management में na correlation तो वैसे बहुत type के हो सकते हैं पर हम लोगों को क्योंकि treatment अलग अलग है तो इसलिए हमने तीन category में बाट के रखा है correlation को एक perfect positive plus 1 एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा plus 1 दूसरा perfect negative minus 1 एक बढ़ेगा तो दूसरा this is plus 1 एक बढ़ेगा एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा ये कौन सा negative correlation और तीसरा जो positive correlation है और negative में बोल रहा हूं other than positive and negative correlation ठीक है जी ओके क्योंकि इसमें treatment अलग करवाऊंगा इसमें treatment अलग करवाऊंगा इसमें कुछ अलग ही तरीके से बात होगे है तो सबसे पहले समझ लिए अब बात करते है correlation निकालते कैसे calculation of correlation एक एक एक्जामपल लिया 123 stock x stock y expect return निकालना standard division यह तो और यह हमको आता है यह समझ रहा है कोवेरेंस क्या correlation क्या तो चलो जी आगे बढ़ा है लिखा year 12345 ठीक है x 30 25 20 यह आ गया क्योंकि year दिया divided by 5 करना पड़ेगा तो x-bar कितना आ गया 20% ऐसे y का भी total किया तो कितना 70% और y-bar कितना आ गया 14% पहले x-x-bar कर लेते x-x-bar तो यह आ गया अपना deviation और यह भी क्या आ गया deviation और क्योंकि इसको divided by 5 करूंगा तो 0 आएगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा square square और फिर यह आ गया standard deviation of x और यह आ गया हमारा standard deviation of y अब क्या है अब मुझे यह देखना है कि यह x अपने मीन से बढ़ता है और y भी अपने मीन से बढ़ता तो मैं कहुंगा दोनों के बीच में positive है पर x अपने मीन से बढ़ता है और y अपने मीन से कम होता है तो क्या होगा negative तो इन दोनों को मैं multiply करूंगा अगर दोनों ही बड़े तो प्लस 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 पर एक बड़ा एक कम हो तो प्लस माइनस माइनस वह में काम कर रहा हूं joint deviation निकाल रहा हूं एक्स माइनस एक्स बार relationship है वो कैसी है वो है minus दूसरी बात problem क्या आती है covariance से हमें एक चीज समझ में नहीं आती है covariance ठीक है nature पता लगता पर degree पता नहीं लगता degree का मतलब बहुत ज़्यादा detail में नहीं समझाऊंगा यह समझ लो covariance minus 485 percentage square कुछ भी आ सकता है पर एक बाब ताओ अगर correlation में मान रहा हूं मेरी limit है minus 1 से plus 1 अगर मैं बोल रहा हूं correlation है 0.9 तो मैं समझ जाओंगा हाँ 1 के पास पास है अगर मैं बोल रहा हूं correlation है 0.5 तो समझ जाओंगा हाँ जी दोनों के बीच में 0 और 1 अगर मैं बोल रहा हूं correlation है minus 0.9 तो ठीक है इधर इट में एक range में range mount करना पड़ेगा ना सर यहां nature पता लग रहा बहुत अच्छी बात है अच्छा है यह भी कोवेरेंस लेकिन मुझे डिगरी चाहिए इसलिए मुझे पहली बात तो डिगरी दूसरा मुझे यूनिट फ्री करना होता था मालो एक वेरीबल केजी में और एक वेरीबल किसमें सेंटीमिटर में और दोनों को मैं मल्टिप्लाइ करूंगा तो यह answer किया जाएगा केजी सेंटीमिटर तो उसको यूनिट फ्री करना है तो मुझे कोर्रेलेशन निकालना पड़ेगा और मुझे कोवेरेंस को डिवाइट करना पड़ेगा किस से इस्टेंडर डिविशन अप एक्स इंट्टेंडर डिविशन वाय यही पढ़ा था हम लोगों हाला कि उससमें करेंडर प्रोब्लम प्रोब्लम क्या है यह सिर्ट किया बताता है नेचर और यह रैंज बाउंड नहीं है और हमें रैंज बाउंड करना है तो हमें कोर्रेलेशन की जबरत पड़ेगी और कोर्रेलेशन कैसे निकलेगा कोर्रेलेशन और भी होता है और इसा पी टाइप का भी कोर्रेशन के लिए साइन होता है क्या कैल के लिए लिख रखा है तो यह तो आप कर लोगे कैलकुलेशन में ज्यादा है नहीं है तो आप फटा-फट से हो जाएगा इस बार वह यह वाला था सुनो जो पिछल एक्जाम्पल था वह कौन सा था यह वाला मैं सोच रहा हूं पुरी तरह से आपको समझा दो तो एक मैंने यह वाला भी ले लिए और एक ले रहा हूं प्रोबैबिलेटी वाले में गलतिया होती है गलतिया क्या होती है सब P X Y P X P Y यह क्या गया मेरा X-bar बच्चे गलती से स्वेर करना पड़ेगा प्रोबैबिलेटी और इन दोनों को मैल्टिप्लाइड डिवाइड बाइड फोर नहीं करना इस कुछ नहीं है जो पहले करवा रहा हूं वही चीज है क्या हमें कोर्रेलेशन निकालना आ गया यह虫 मेंनिग हो गया कोरेलेशन का ठीक है Sum दूसरा क्या हो गया sir concept भी हो गया बहुत अच्छी बात है नहीं concept ने हुआ किया हुआ calculation naw concept भी समझे यस आजाते है concept ह हाजी chill out look depressed चलिजे मैंने आपको क्या बोला था मैंने आपको बोला था correlation को मैंने कितनी category में divide किया था तीन category perfect positive perfect negative and other than perfect positive and negative अब सुनना धियान से, अगर Markowitz का क्या कहना है, अगर दो ऐसे श्टॉक में पैसा लगा रहा है, जो जिनके बीच में कोरेलिशन परफेक्ट पॉजिटिव है, इस दो श्टॉक बढ़ रहा है और एक ही प्रपोर्शन में बढ़ रहा है, कम हो रहा है पर एक ही प्रपोर्शन म नहीं होगा, क्यों, क्योंकि सर जी अगर एक डुबा तो दूसरा बचा लेगा, पर ऐसा नहीं, परफेक्ट पॉजिटिव में होता क्या है, एक डुबा तो दूसरा भी डुबा, तो आप बरबाद, परफेक्ट पॉजिटिव में रिस्क कभी नहीं कटेगा, इस बच तो perfect negative है अगर correlation तो क्या risk कम किया जा सकता है येस risk zero किया जा सकता है और तीसरी category है जो perfect positive भी नहीं है perfect negative भी नहीं है तो risk जो है वो खतम तो नहीं कर सकते हैं पर risk कम जरूर कर सकते हैं यही concept है एक example लिया था मैंने वह यह तो simple है यह तो एक example लिया समझा ही देता हूं मैं मान के चल रहा हूं कि दो season है summer और winter क्या probability कि आने माले साल probability 0.5 है कि summer हो सकता 0.5 है कि winter हो सकता अब भी दो business है एक है ice cream business और एक है ulan cloth business ice cream business कब चलेगा सर गर्मियों में कब कम चलेगा सर ठंड में उलन cloths का business sweater का business और गर्मियों में चलेगा कुछ भी बात बोल रहा है बैटे मान लो चलेगा और winter में बहुत ढंग से चलेगा ठंड में बले यह return है ठीक है अब यार मैं काम करता हूं मैं ice cream में ही पैसा लगाता हूं नई मतलब ही नहीं मुझे sweater वाले business से या तो फिर मैं इ निकालना है ठीक है निकाल लेते हैं यह तो करी सकते हैं इस टेबल से मैंने निकाल लिया है तो expect return ice cream business में 20% उलन cloth में 25% ठीक है standard deviation ice cream में 10% उलन cloth में 15% यहां तक कोई दिख कितना और correlation दोनों के बीच में क्या perfect and not it target हमारा क्या सुनना यहां से अगर मैं सिर्फ ice cream business में पैसा लगाओ तो no doubt 20% कमाई होगी पर साहब कम भी हो सकता जादा भी हो सकता कितना अब हम ऐसा कर सकते हैं कि ice cream में कुछ पैसा लगाए उलन cloth में कुछ पैसा लगाए तो क्या हम portfolio बना सकते हैं यस और point number 3 में यही बात लिखी थी अगर हम 60% पैसा ice cream में लगाए और 40% पैसा किस में लगाए उलन cloth में लगाए तो portfolio का expected return and standard deviation समझाए चलो जी यह देख लो expected return of portfolio यह तो हमको आता expected return of a into weight of a expected return of 22% पर problem है standard deviation of portfolio कैसे निकलेगा फिर हमने एक formula पढ़ा हमने यह पढ़ा कि standard deviation of portfolio कभी भी weighted average नहीं होता weighted average से कम ही होगा या weighted average के बराबर होगा ठीक और यह जो कहां से आया बोले इस formula से बना standard deviation of portfolio a square यह formula था और यह formula कैसे आता था matrix एक के साथ एक का बी के साथ एक कब यह matrix से यह formula बना पुले जैसे यह formula है वैसी standard deviation का भी formula रहेगा और हमने क्या किया एक का मतलब standard deviation of a square into weight of a square standard deviation of b square into weight of b square plus two into standard deviation of a into weight of a into weight of b और बस last में क्या चीज है correlation और एक बात मैंने आपको समझाया सुनना ध्यान से correlation कभी भी किस-किस के बीच में होता है minus 1 से plus 1 के बीच में अगर यह ज़्यादा है correlation ज्यादा है तो यह वाला पार्ट ज्यादा आये तो portfolio के standard division भी कम हो जाएगा हम पस काम बात बारी क्यों से समझना है कि पूरा खेल किसका है correlation का correlation अगर जादा है तो भई रिस्क जादा जाएगा correlation अगर कम है तो portfolio के risk कट जाएगा तिक बस यह question था यह निमें हैं के तो हम को आता है कोई बात की जद्वूरत है ओगे चले सर यह क्थीक अब हमने है अब हम ने कहए हूं क्या ठियार हो कि क्या हमें श्टेंड डिवीशन ऑप पॉर्ट फूल्योंन निकालना आने लगा हां सर हमें क्या expected return of portfolio निकालना आने लगा, yes sir, बिलकुल आने लगा, तो अब हम correlation को तीन category में बाढ़ सकते हैं, पहली correlation category है, perfect positive correlation, और perfect positive correlation मतलब plus 1, और risk of portfolio कम किया जा सकता है, कि sir cannot be reduced, लिखा है, in this situation, risk of portfolio क्या जाएगा, weighted average risk of two stocks, sir, weighted average आएगा, risk को आप कम कर ही नहीं सकते, एक example भी लिया, example में stock A, stock B, 22%, 15%, 10%, 8%, correlation क्या दिखा है, आपको perfect positive, expected return निकालना है, अगर 60% आप किसमें लगा रहे हैं, A में और 40% किसमें लगा रहे हो, B में, तो ठीक है, 22 into 0.6, 15 into 0.5, कितना आ गया है, 19.2%, उसके अलावा मुझे ही क्या निकालना, standard deviation of portfolio, formula हमारा बड़ा वाला, standard A square, weight of this question, यह किया, तो answer कितना आ गया, 9.2%, फिर मैंने आपको एक चीज और समझाया था, कि sir, यह formula तो लगेगा, कोई भी question हो, इस formula से, standard deviation of portfolio निकाला जा सकता है, लेकिन मैंने आपसे गहाँ कि, अगर perfect positive है, perfect positive है, तो इतना बड़ा formula लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि weighted average ही तो होना है, तो फिर हमने छोटा वाला formula लगा दिया, लेकिन यह formula कब चलेगा, जब correlation दो stock के बीच में, perfect positive है, standard deviation of है, into weight of है, standard deviation of into weight of भी, तो answer किपना आगा है, 9.2%, तो finally एक चीज़ समझ में आई, कि correlation अगर perfect positive है, तो risk नहीं कट सकता, और क्या formula यह वाला लगा सकते हैं, अगर correlation दो stock के बीच में, क्या हो, perfect negative है, minus 1 है, तो क्या 100% risk कट सकता है, risk पूरा खतम हो सकता, वो दो चीज़ों पर depend करता है, एक तो correlation क्या होना चाहिए, minus 1, और weights क्या होना चाहिए, optimal weights होना चाहिए, optimal, सरी कैसे निकलेगा, यह तो पता है ना आपको, बेकर की बात कर रहा, पर फिर भी मैं revision कर बाता हूँ, तो ऐसे risk को, जिसमें risk zero हो जाए, उसे क्या बोले जाता है, zero risk portfolio, एक एक एक्जामपल लिया था हमने, stock A, stock B, standard deviation, दोनों के बीच में perfect and negative correlation है, अगर आप 60% stock A में लगाते हो, 40% stock B में लगाते हो, तो आपको निकालना expected return of portfolio, 30 into 0.6, 20 into 0.4, तो यह आगया 26%, इसी तरह से हमने correlation निकाला, बड़ा वाला formula से, सुरी, standard deviation of portfolio answer कितना आया, 10% अब सवाल यह है, क्या छोटा वाला formula लग सकता है, yes, weighted average वाला, बच बीच में किसका sign रहेगा, minus का sign रहेगा, टिक, standard deviation of pay, into weight of pay, minus standard deviation, मतलब बड़ा वाला formula कि अपी च्ट छोटा वाला formula लगाओ, तो answer कितना आया, 10% हो सकता है कि कभी यहां वे answer negative आजाए, हो सकता है, प्लीज यहां उसको आप इग्नोर कर देना, if answer is in negative, please ignore negative sign, negative sign को आपको ignore करना पड़ेगा, that's it, ओके, ठीक है सर, बाद समझ में आई, कि छोटा वाला formula दो condition में लगाओ, अगर perfect positive हो, तो यहां plus कर देंगे, perfect negative तो यहां minus कर देंगे, बास समझ में आ गए, पर लेकिन आप सर, आप तो बड़ी-बड़ी बाते कर रहे थे, कि standard deviation अगर perfect negative हो, तो risk zero हो सकता है, यस, पर सर, यहां risk तो 10% आया, मैं ने और एक बात बोला था, कि weights जो है, proportion, weights, वो optimum होना चाहिए, यह जो weights इन्होंने लगाया, 60% A में और 40% B में, यह optimum नहीं है, best नहीं है, best होना चाहिए, यह तभी काम होगा, ठीक है, तो सब best क्या होगा, यह कैसे निकलेगा, बैटे यह, 60 और 40 के अलावा, कुछ और ही होगा, वो निकलेगा, क्या करों कि, दूसरे का standard deviation, divided by दोनों का standard deviation, यह हिंदे में लेका, या फिर ऐसे, weight of A is equal to standard deviation of B, divided by दोनों का standard deviation, बात कता है, सर यह कहां से formula है, बैटे, यहां से formula है, यह derivation दे रखा हमें, यह किसका standard deviation of, portfolio का formula है, हमें क्या रखना है, 0, बस इसको derive किया, तो answer यह निकल के आगए, मैं derivation, अगर मैं, revision lecture में derivation समझाने लगा, तो फिर तो हाद हो गई, पर यह लिखा हुआ, ठीक है, ठीक है सर, याद हो जाएगा, एक का weight निकालना है, तो दूसरे का standard deviation, divided by दोनों का standard deviation, तो standard deviation of, weight of AIR 0.2, weight of BIR 0.8, अब मैंने standard deviation of portfolio निकाला, तो answer कितना आगए, 0, ठीक है, ओके, अब तीसरी बात, अगर correlation दो stock के बीच में, other than, perfect positive and negative है, then, risk of portfolio can be reduced, reduce कर सकते हैं, पर क्या zero कर सकते हैं, नहीं, but not zero, पर इसमें भी आपको क्या देखना पड़ेगा, optimal weights, और ऐसे portfolio को, zero risk portfolio नहीं बोलेंगे, ऐसे portfolio को हम बोलेंगे, minimum risk portfolio, optimal weights कैसे निकलेगा, ये थोड़ा सा technical है, weight of A is equal to, दूसरे का variance, divided by, दोनों का variance, फिर माइनस माइनस, यहां क्या जाएगा, यहां, सर, standard deviation of pain to stand, into correlation, मतलब सर, यह आगया हमारा, covariance AP, और यह आगया, 2 into covariance AB, covariance 4 का formula होता नहीं, यह इतना तो पता होगा यार, ठीके सर, यह याद करना पड़ेगा, यह याद करो, और कोई option है, और याद है आपको, question बनाई है, याद हो जाएगा, sir, derivation चाहिए, derivation मैंने, पिछली बार, class में तो नहीं करवाया था, लेकिन इस जो नहीं class, नहीं recording हो रही, इसमें derivation भी करवाया हूँ, पर मैं फिर से बोड़ों, याद हो आपके काम किया चीज़ नहीं, derivation से कोई काम नहीं, आपको formula ही ultimately काम आने वाला, sir, इस पर question हो जाए, पता निस पर question है कि नहीं है, याज एक question तो लिख रखा मैंने, example होगा सायथ, इस टोक ये 12%, 15%, 5% और correlation कितना, 0.15, सबसे पहले तो आपको minimum risk portfolio construct करना है, चलो, weight का formula लगाएंगे, और minimum risk portfolio आ जाएगा, ये कितना आ गया, weight of a 0.803, और weight of b 0.197, इसको बोलेंगे minimum risk portfolio, अब हमको क्या निकालना, expected return of portfolio, expected return of portfolio मालुम है, standard division of portfolio के लिए अब छोटा वाला formula नहीं लगेगा, और ये आ गया, 4.626 पर्षेंट इस, that's it, ठीक है सर, तो finally concept of correlation हमारा खतम हुआ, और concept of correlation में हमने है, जल्दी, revision में revision करवा दिता हम, तीन चीजे पढ़ा, perfect positive है, तो risk नहीं कट सकता, किसी भी हालत में, और formula standard division का छोटा वाला लग सकता, weighted average, perfect negative तो risk कट सकता है, depend करता है, correlation, perfect negative हो, और क्या depend करता है, और depend करता है, weight, और weight का formula, weight of A is equal to, standard division of B, दूसरे का standard division, divided by दोनों का standard division, अगर perfect positive भी नहीं है, perfect negative भी नहीं है, तो risk कट सकता है, 0 नहीं हो सकता, weight का formula, देख लेना, और standard division निकालने के लिए, बड़ा वाला formula ही यूज करना पड़ेगा, ठीक है सर, भगवान ना करे, कि ऐसा stock आए, ऐसा portfolio बनाने के लिए, जिसमें 3-3 stocks, A, B, C, तो standard division of portfolio कैसे निकलेगा, तो बिटे ये वाले formula से निकलेगा, A plus B plus C square, बस combination बनाना पड़ेगा, सबसे पहले A और B के बीच में, फिर A और C के बीच में, फिर B और C के बीच में, कोई correlation कभी भी 3 stocks का एक सतने, correlation नाम से ही लग रहा, correlation मतलब 2 stocks का correlation, इसलिए आपको combination बनाना पड़ेगा, A, B, A, C, A, B, C, सर अभी तक ऐसा question आया है कि या नहीं आया, सब्सक्राइब के बीच में, P का standard deviation, Q का standard deviation, और साथ में correlation कितना दिया, 0.15, ना negative, ना positive, और portfolio बनाए, सारा पैसा P में लगाया, सारा पैसा P में लगाया है, तो कोई बात ही नहीं है, मैंने सबसे पहले expect return लिख दिया, और covariance लिख दिया, क्योंकि मुझे ना standard deviation of portfolio निकालने में easy हो जाएगा, ठीक है, तो भई यह standard expected return का formula, यह standard deviation का formula, और covariance PQ निकाल के रख लिए, क्योंकि मेरे formula में काम आने वाला है, पाँच टाइब के portfolio है, पहला, यह question इतना ही जी, आप क्यों करवा रहे हो, RTP में आ गया ना यार, बस RTP की वज़े से करवा रहे हैं, चलो जी, सारा पैसा किसमें, P में, फटा-फट से, सारा पैसा P में तो भई, P का ही return 12% और standard deviation 10%, 50% P में, 50% Q में, तो weighted average आ गया, और formula तो यही वाला लगेगा, ठीक है, आप देख लेना, मैं थोड़ा speed से चलो किस question में, ठीक है सार, 75% P में, 25% Q में, expect return और standard deviation, 25% 75% और सारा की सारा क्यों में, यह तो time pass question था, मैं नहीं भी करवा था, पर आप कर लेना, आप एक बार calculator चला लोगे, फिर पूचा था, कौन सा, कौन सा portfolio अच्छा है, return के सब से, जिसमें return जादा है, कौन सा portfolio अच्छा है, risk के सब से, जिसमें risk के काम है, तो अगर हम 75% P में, 25% Q में invest करें, तो यह best portfolio होगा, lower risk है, और अगर हम सारा पैसे, इनवेस्ट कर दें, क्यों में तो return सबसे जादा होगा, time pass question था, ज़रूरत नहीं थी, इस question को revision में डालने के लिए, पर RTP में दे दिया, इसलिए मैं नहीं करवा दिया, यह वाला question देखते हैं, इसमें के हैं, return on share of P limited, Q limited for the past two years, R as under, यह year दे रखा, 2000-2001, P limited और Q limited, मतलब सर इसका हमें, दो साल का return दिया, यह स्टो क्या हमें, expect return निकालना पड़ेगा, यह स्टो क्या expect return इसका भी निकालना पड़ेगा, यह स्टो क्या expect return निकलेगा, और जब तक expect return, single stock का नहीं निकलेगा, तो सर जी portfolio का कैसे निकलेगा, तो बोल रहा है हम एक portfolio, जिसमें 50% हम किसमें लगाना चाहते, P में 50% किसमें लगाना चाहते, Q में, ठीक है, expected return of portfolio निकाल लेंगे, 60% किसमें लगाना चाहते, P में 40% किसमें, क्यों मैं ठीक है अभी भी निकल लें और अब सुनो अब निकालना इस टेंडर डैवीशन आपीची स्टॉक तो फिर तो काम करना ही पड़े एक इसके लिए निकालना है इसके लागा गूरेंस भी निकालना है ठीक फिर बोल रहा है हम पी में लगाएंगे टू-थर्ड और व 12 11 17 28 तो यह आगए X बार और यह यह अगया Yप पर पिर किया ठीक है यह आगे पिष्टेंड या आंगे इस्टेंड देज्ट आप देख लोगे और यह आगया मेरा कॉवेरियंस तो कोवेरियंस मेरा को बिलियसं क्या है माइनस ही सब चीज़ अब हमारे पास है कोवेरेंस पर्शन अब हम 50 50 पर्शन लगाना है बोले यह 50 पर्शन पी तो ठीक है एक्सपेक्ट रिटम एंटो वेटो पर यह कि कि 60 40 लगाना है तो भी आंसर कितना है या 14 पर लेकिन सुनना बिटे जब मैं जैसी 2 3rd और 1 3rd लगाता हूं 2 3rd और 1 3rd लगाता हूं तो मेरा रिस्क क्या आ जाता है मेरा रिस्क 0 आ जाता है उसकी वज़ा क्या हो सकती है उसकी वज़ा बस इतनी हो सकती है कि दोनों का आपस में correlation minus 1 है और जो यह weights दिया है यह optimal weights है इसलिए दोनों के बीच में सौरी standard division of portfolio के आया जीरो सिर्विस वज़ा से अब अब बिटे एक बात है बेकार का कोशन है बोले weights अगर हम इसके अलावा कुछ और लेगे तो जो रिस्क है वो बढ़ जाएगा बढ़े गई क्योंकि optimal weights नहीं है बस यही उसने बुला कि क्यों बढ़ेगा कि अगर हम 0.5.5 लेगे तो रिस्क और पॉर्टफोलियो कितना जाएगा 1.5 परशन ज्यादा आया क्यों ज्यादा आया तो उनकी परफेक्ट नेगेटिव है और जो वह वाला फॉर्मुला है उसमें वेट कितना दिया है टू थर्ड बन थर्ड इस ऑप्टिमल वेट अगर आप्टिमल वेट के अलावा कुछ और वेट से लेती हो तो रिस्क और पॉर्टफोलियो पक्का पक्का बढ़ना ही बढ़ना है यह कोश्चन इसके बात ठीक है दो मिनट बाद स्टार्ट कर ना ठीक है आपके लिए क्या फर्क पड़ता है हम तो अब यह कोश्चन लिखा मिश्टर रवी सिंगल है इस आइडेंटिफाई दसीर अप्टू कंपनी है और दो कंपनी है एक्स वाई-जेड और एबी-सी नो डाउट इयर दिया हुआ है एक्स वाई-जेड कंपनी के शेर का प्राइस दिया है रिटन नहीं दिया बैट प्राइस दिया है और एबी-सी कंपनी के शेर का प्राइस दिया है कैल्कुलेट दि रिटन और रिस्क और फॉम इनवेस्टिंग इन एक्स वाई-जेड और एबी-सी तो सर्जी सबसे पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा रिटन उसके बिना काम नहीं हो सकता रिटन 95 का यहां से रिटन निकलेगा छे साल का यह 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 चैंजिन प्राइस वाला रिटन निकल जाएगा डिविडेंट नहीं दिया कोई उतिकर क्या और एक बार रिटन निकालना है तो उसके बाद रिटन रिस्क निकालना पॉर्टफोलियो का अगर आप साट पर्शन किसमें लग एकस तो एकस ऊड़ीज़ पॉटफोलियो का डिटन निकालना पड़ी है और पूछ रहा है कि आपको कॉम्मिनेशन में लगाना चाहिए कि सिर्फ एकस वाइजै इप मैं लगाना चाहिए कि एबी सिमन लगा ना चाहिए वो पॉर्टफोलियो का ट्रेजन निकाल कर देखेंगे उसके बाद डिसेट करेंगे तो सबसे पहले क्या निकालोगे रिटन इस्टार्ट कहां से करोगे 96 97 98 90 और शियर का प्राइस रिटन इयर दिया हुआ है तो यह 1 2 3 4 इस तरह से काम हो जाए यह किसका रिटन निकल गया एकस वाइजेट का इसी तरह से यह किसका निकल रिटन निकल गया एबी सी का यहां तक ठीक है यह समय अब हमको क्या करना पड़ेगा टेबल यह टेबल है हमारी टेबल में 6 साल लिखा एकस लिखा वाय लिखा क्योंकि यह दिया है तो डिवाइड बैए 6 तो एकस बार कितना गया 14% Y-bar कितना गया 16.19% डेविशन होगा एकस मैंनस एकस बार Y-y स्क्वेर करना ही पड़ेगा यह कि हमें स्क्वेर डिवाइड बाइड बैए 6 तो यह आगे इस टेंडर्ड डेविश्न और यहां गया इस टेंडरड डेविशन ओफ वाय कोवेरेंस की जरुद गयां मायनस तो हमें क्या correlation निकालना पड़ेगा यह निकलेगा को रिलेशन और यह निकला लगभग 0-0-0-0-2 कि ठीक है यहां तक ठीक है अब जब को रिलेशन निकल लिए तो वह बोलगा कि कुछ पैसे में लागाना कुछ पैसा वाई में लगाना कुछ पैसे एक वाय ज strongest ए बीची में और पॉर्टप्वेलियो करेड़ने का ना रिजस्क न वह हम ने काला होगा है ईयगर 60 परशंद और 40 परशन तो यह एकसपेक ट्टरुम पर्टफॉलियो आगे हां और यह एक्सपेक्ट रिटन ओफ सुरी स्टेंडर डेविशन ओप पॉर्टफोल्यू आगा है यहां तक तो बहुत अच्छे यहां तक कर लेते हैं कैल्कुलेशन जादा थे इस कोशने बाक्य कुछ सवाल उसने यह पूछा है यार हमें ए में ही लगाना मतलब एक एबी सी में ही लगाना कि एक्स वाइजेट में ही लगाना सिर्फ कि दोनों में मिलाकर लगाना पोर्टफोलियो जाद आच्छा किया जाता उसके लिए कंपरेजियन करना पड़ेगा आए एक्स वाय जैट में लगाता हूं तो यह expect return और यह risk ABC में लगाता हूं यह expect return और यह risk और combination में लगाता हूं यह expect return और यह risk पर थोड़ा सा कहना मुझकल है इसलिए decision हम coefficient of variation के basis पर दे देंगे निकाल लेंगे इदर 2.3 इदर 1.0 और इदर देखो सबसे कम CV और CV सबसे कम है तो सहाप आप XYZ में मत लगाओ सिर्फ ABC में भी मत लगाइए आप दोनों में लगाइए क्योंकि coefficient of variation कमा रहा है अच्छा कोशन था यह ओकी सर्फ और इकाट कोशन देखे कि हैं बिल्कुल अच्छा वाला कोशन देखते हैं यह कोशन कहां से सब प्रेक्टिस मैंने तब आपके एकजाम के कोशन है मैंने एक भी कोशन अपने मनवाला नहीं लिया आपके प्रेक्टिस मैन Dry Daddy क्योष्न में से एक बुले एक economy A है वो ग्रो हो रही है दीरे दीरे तो लगाओ ना यार उसमें पैसा बुले आप जो investment किये अभी develop country stocks में सिर्फ पैसा लगाए हो तो develop country stocks में पैसा लगाए हो बहुत अच्छी बात है पर वो तो हो चुका है वहाँ पैसा लगाओ जिसका economy बढ़ा है ठीक है और आपने डिसाइड भी किया कि हमियार economy A में पैसा लगाएंगे ठीक है और आपको standard deviation correlation वगेरा इसकी कुछ table भी दे रखा है यह सुरी यह मिस्प्रिंट है यह है डेलोब कंट्री स्टॉक का expect return और यह economy economy A में रिटन ज्यादा है रिस्क सोलाप economy A में रिस्क भी ज्यादा भई economy बढ़ आया तो फिस्क भी ज्यादा होगा और दोन के बीच में कोर्रेलेशन है पॉइंट त्री आरेब दिया तीन पर्संट युए रिक्वार्ट विट्माइट अब मांग क्या रहा है जड़ा देखते हैं सुना ध्यान से यह कोश्चन वाट पर्संट इस आप यूर पॉर्टफोलियो शूद यू एलोके टुश्टॉक पैसा लगाना हमें डेलोब स्टॉक और एकोनोमी ए तो हमारा जो पॉर्टफोलियो का रिटन है यह पॉइंट फाइब से बढ़ जाना चाहिए और कितना आ जाना चाहिए 10.5% तो बताए एक्स में कितना लगा है वाई में कितना लगा है ठीक वाट विल भी स्टेंडर डेविशन अप्यूर पॉर्टफोलियो एजिमिंग दा स्टॉक अप एकोनोमी ए आर इनक्लूड़ेड मतलब जो भी वेट निकलेगा यह रिटन लाने के लिए जो भी वेट निकलेगा उसका स्टेंडर डेविशन भी निका लिए और हमें तो कोर है चले सबसे पहले हमें रिटन कितना चाहिए 5.5 जादा मतलब हमें चाहिए 10.5% वेट पे लिखा 1-वेट उसके हिसाब से अगर करोगे तो वेट आ अगे कितना 0.9 वेट अबी कितना अगया 0.1 इट मेंस कहाने लिखा हम एलोकेट कैसे करेंगे वेट एकोनॉमी ए में 10% डेवलोप कंट्री में 90% ठीक है दूसरा यह जो वेट है 90 और 10 इसी के हिसाब से हम क्या निकालेंगे अब पॉइंट नमबर 3 में क्या बोला सुना धियांस जब मैंने सिर्फ इसमें पैसा लगया था डेवलोप कंट्री स्टॉक में तो एक्सपेक्ट रिटन था 10% डेवीशन था 16% जब मैंने एकोनॉमी एक को भी इंक्लूट किया तो पॉट्फोलियो का रिटन और रिस्क कि 15.5% ष् 입wood लास्ट कुच रहे है क्या पूछ रहा और नप्सट करने वाला समय कि जंआओ लास वाला आश्ट को वैलग दर फंड वी कंपेंस्ट इडवर 1 लाइं हमने extra risk लिया है, extra risk लिया है, risk free, risk free में risk होता है कि नहीं होता है, नहीं होता है, पर अगर हमने dialogue country में लगाया, तो risk है कि नहीं, ये 16 परशन, जो extra risk ले रहे हैं उसके लिए आपको कितना compensation मिल रहा है, मतलब risk premium, है अगर मैं कहता हूं मैं आपको detail में समझाया हूँ यह question मैं ने कहा simple सी बात है question में क्या मांग रहा है हमसे हमसे sharp ratio मांग रहा है और sharp ratio हम निकालेंगे ठीक बाकि story आप देख लेना sharp ratio का formula क्या है risk premium divided by risk इतने risk पे कितना risk premium जब आप developed country में लगाते थी तो आपको इतना मिलता था sharp ratio जब portfolio में और sharp ratio should be क्या होना चाहिए highest तो आपने portfolio में लगा कर अच्छा काम किया लेकिन question में requirement नहीं कि अच्छा किया कि बुले बस बुले sharp ratio निका लिजे मैंने निका लिए sharp ratio और एक यह question है और यह question भी अच्छा था speed से काम करेंगे क्या यस इस question में खास भी यह भी प्यम का यह question यह question मैं अभी अभी करवाया हूँ यह सारे question में description में जाओ के देखो कि detail में समझना हो हो इसमें क्या है आपने कोई share रोग लग और डेड़ हो रहा है सेप्टेमबर में और इस स्थर्टी ऐड्यकंत法े और शेयर का प्राइस यहां कितना हो गया तो वो लिखा है 220 और 290 यहां शेयर का प्राइस हो गया 220 और 290 आपसे मांग क्या रहा है बोले आपसे यहां की रिटन मांग रहा है और आपसे यहां की रिटन मांग रहा है और यहां शेयर का प्राइस कितना है तो बोले यहां आप यहां खड़े हो यह हो चुक return क्या करते है सबसे एक 하루 निकालते एक का return निकालते है और फिर क्या कर देते है वेट लगा देते हैं तो portfolio return निकल ऑक से निकलगा कि अजय कैसे नकिलेगा है ही सरडीटन कैसे निकलेगा change in price plus income change in price plus income आरयम से काम हो जायेगा चेक लिए यह देखो, calculation of average return of portfolio 2019, change in price 15%, change in price plus dividend, और इसका क्या कर लिया, वेटेर आवरेज, दो लाग, प्लस दीड़ लाग, दीड़ लाग, दीड़ लाग, चुस बेस से है ना, बेस महा का, तो पॉर्टफोलियो का रिटन कितना आगा, 7.57%, ठीक है, इसी तरह से यह भी किया, change in price plus income, change in price और फिर weighted average किया, तो इसका कितना आग है, 18.01%, पॉर्टफोलियो रिटन, एक कप का निकला 2019 का और एक कप का निकला 10.11, एक बाद बताओ ना, हमें, opening price मालो में, closing price मालो में, तो फिर तो कोई दिक्कप की बात है, अब, क्या मांग रहा है, उसके बाद उन्हेंने बलता है, risk, risk कैसे निकला थे, वैसे तो मैं percentage से निकल सकते, इसको मैं explain किया हूँ, प्लीज आप description में देख लेना, देखो, ये क्या चीज़ है, सर बीस, पचास, असी, बिट्टे, ये है मेरा income, मुझे जो deviation निकालना है, वो कब का निकालना है, 9-10 का निकालना है, 10-11 का निकालना है तो 10-11 को मेरी income, 20 भी हो सकती है, 50 भी हो सकती है, पचास भी हो सकती है, और उसके हिसाब से मैंने रुपीज में ही काम किया, तो मैंने standard deviation वगेरा निकाल लिया, और standard deviation यहां कितना है, 21 और यहां standard deviation 14, तो बोलो कौन सा है, I am limited ज्यादा risk है, सर ये थोड़ा सा speed नहीं हो गया description में जाओ, detail में समझा, ये बाला question में ज्यादा time नहीं लगा सकता, क्योंकि अब भी upload किया, तो आपने देखा ही होगा, चलो भई, आगे बढ़ा है, question वैसे मुझे करवाना नहीं था, पर करवाया आपको, चलो जी, आगे बढ़े तो आगे, एक बार देख लें क्या किया रिविजन जरूरी है भई, क्या पढ़ा है, MPT, पहला, introduction, दूसरा, expected return and risk of single stock, तीसरा, expected return of portfolio, चोहता, correlation, पाच्छवा सामने, कभी-कभी हम क्या करते है, हम एक portfolio हमने बनाया, तो portfolio में कैसा पूरा पैसा आप share market में डाल देती हो, नहीं भई, कुछ पैसे हम बैंक में भी तो जमा करती हो गे, share market में पूरा पैसा डाला और खतम हो गये तो भरबाद, तो कुछ पैसे risk free में भी लगाअे, तो हम अब पोर्टफोलियों में अभी तक जो आप पैसा लगा अभी तक जो किया वो सिर्फ इस टॉक्स में लगा रहे थे शेयर मार्केट में लगा रहे थे अब पोर्टफोलियों इस तरह से बनाना चाहते है कि कुछ पैसा शेयर मार्केट में लगाए और कुछ पैसा रिस फ्री पर लगायर इसक्री सिक्यूरितिमें लगा और फिर निइकाले की पोर्ट्फोलियो का रिटर्नबभ फॉर्ट्फोलियो का रिस्क Ja है ले कंस्रोक्टर पॉर्ट्फोलियो पर रिस्की स्टॉक सें एक बात कसम खालो इस टेंडर डेपीश नॉप रिस्क फ्री एसेट्स हमेसा क्या होगा 0 को दूसरा को रिलेशन और रिस्क निकालना मझे डात मार्केट का पर इस्टॉक है और रिस्क फ्री तो भाई रिस्क में तो डैवीशन किया होना है मालो रिस्क फ्री का 6% तो डैवीशन किया होगा कितनी भी प्रोवाइबिलेटी रहे 60% होगा तो 6-6 0 इसका रिस्क फ्री का डैवीशन हमेंसे क्या रहेगा 0 और रिस्की स्टॉक का कुछ भी होगा दो चार 10% पर दोनों को अपस में जब मल्ट जाने के लिए हलकी में मत लेना वाई इसको काम की चीज है इस टॉक ए और रिस्क फ्री इसका और इसका जीरो होना है अगर अब 80% में लगाते हो 20% किसमें लगाते हो रिस्क फ्री में लगाते एक्सपेक्टर डिटन और रिस्क एक्सपेक्टर रिटन तो क्या हो जाएगा वेटेडेवरिस रिस्क क्या हो जाएगा ए इंटू पॉइंट एट और दूसरे वाले का तो जीरो हुई हो ना इस्टेंड यह मैंने आपको डेडिविशन समझाए और उसके बाद फाइनली इस फॉरुम लें पर पहुंचे इट मिस आप एक जगह स्टॉक में पैसा लगा र बाकी यह फॉर्मुला कैसे आया मैं डेडिविशन में करवा चुका हूँ आपको क्लास में ठीक है चलो जी यह काम केजीज है यह यह जो एक्जामपल में आपको करवाने वाला हूं यह आर्बिट्रेस प्राइसिंग थियोरी में काम आने वाला है समझने के कोशिश करना आ तो कमाई हो रही है श्टॉक मार्केट में 40,000 खुद का भी लगाओ 40,000 रुपए लगा दो श्टॉक मार्केट में और और भी कमाना चाहते तो रिस्क फ्री पे उठाईए पैसा सस्ते में कम पैसों में ज्यादा रिस्क लो रिस्क लवर बोलते रिस्क लीजिए आप और भ पर 6% पर तो टोटल मेरे पास जमा कितना हो गया सर आपके पास 50,000 रुपे जमा हो गया और यह सारा पैसा मेंने किस में लगा दिया security A में लगा दिया कितने की कमाई है 20% और standard deviation कितना 8% तो आपको निकाला expect return and standard deviation of portfolio यह जो है मैं common sense यूच किया common sense common sense ऐसे यूच किया कि साथ 50,000 का 20% 10,000 कमाई गे पर 10,000 जेब में थोड़ी रखोगे 10,000 में से 10,000 जो कमाई उसमें से 10,000 का 6% 600 रुपे ब्याज देना बढ़ेगा वो 600 रुपे दे दिया तो हमारे पास बचा कितना 9,400 रुपे जेब में बचा 9,400 जो कमाया वो खुद के पैसो के लिए कमाया 9,400 डिवारे वाज रिटन कितना आ गया 23.5 पर पर एक्जाम में ऐसे नहीं कर सकते हैं एक्जाम में वेट निकालना पड़ेगा और कसम खालो वेट मतलब सेक्यूरिटी ए में कितना पैसा लगा रहा है 50,000 कभी भी बेस जो रहेगा न यहां रहेगा ओन फंड खुद का पै उपर क्या जाएगा इस्टोग ए में कितना लगाया तो वेट ऑप एक इतना गया 1.25 1.25 का मतलब जितना खुद के पास था उससे ज्यादा भी लगाया सर वेट का टूटल तो वन से ज्यादा हो गया बिट्टी एक माइनस में आएगा ना उधार लिया था वन माइनस वेट अब ए तो आंसर कितना जाएगा मैनस पॉइंट टूफ आप ऐसे भी कर सकते कितना उधार लिया था दस अब तो दस रर डिवाइद बाई 40,000, तो minus 0.25, क्या weight minus में आ सकता, yes, weight minus में इसका meaning क्या हूआ, meaning यह है कि आपने उधार लिया, आपने उसमें invest नहीं किया, उससे उधार लिया, और इसके साब से मैंने expected return निकाला, तो answer कितना आ गया, 23, वही तो आएगा, जो आपने common sense से निकाला, और standard division of portfolio क्या आएगा, 8 into 1. 1.25, यह तो मैं आपको समझा चुका है, risk free है, risk free में तो आगे जाना ही नहीं है, 10 परशन, इस question में सीखने के लिए क्या था, बस यह सीखने के लिए था, कि weight 1 से ज्यादा भी आ सकता, किसी एक stock का, हलां कि total weight 1 होगा, दूसरा, जब भी weight निकाला, on fund नीचे रहेगा, base चलो जी, point number 5 हो गया, point number 6, this is efficient portfolio and optimum portfolio, efficient portfolio, efficient का मतलब क्या होता है, efficient का मतलब होता है, perfect competition, ऐसे stock निकाली है, जिस को, में के बीचे में, perfect competition, मैंने आपको समझाया भी था, ठीक है, वो अब में बहुत जादा explain नहीं कर पाँगो, मैंने ये समझाया था आपको, कि यार, accounting का test होने वाला है, जी, उसमें एक 11th का बच्चा participate करा, एक 12th का बच्चा, एक 9th का भी बच्चा, एक CA, एक CS, एक CMA, तो यार, इनकी बीच में perfect competition नहीं है, ये efficient नहीं है, इस में से 11th का बच्चा, 12th का बच्चा, नाइंत का बच्चा, ये कैसे आपके साथ competition कर पाएगे, तो उनको अलग करो, वो कौन लोग है, वो है, inefficient, जैसी आपने उनको अलग कर दिया, उसके बाद आप CA, CS, CA में आप लोग बच्चे, उसमें से मुझे best निकालना पड़ेगा, this is optimum, efficient मतलब जिनका अपस में competition है, optimum मतलब उसमें से भी मुझे क्या निकालना पड़ेगा, test, तो ये concept था, efficient portfolio and optimum portfolio, तो लिखा हुआ, in given number of security, we have to select optimum security, our optimum portfolio, in order to select optimum portfolio, first we have to select efficient portfolio, और selection criteria क्या था, एक example मैंने करवाए हूँ, suppose, इसी question को देखना, सुना दियांसे, efficient portfolio में selection criteria, मालनों बिट्टी, दो इस्टोक है, A, B, इसका return है, 10%, इसका return है, 12%, इसमें risk है, 5%, और इसमें भी division कितना है, 5%, return, 10 और 12, और risk, 5 और 5, तो भाई, बास समझे, इनका क्या आपस में competition है, नहीं है, सर, देखते ही, काड़ दो, किसको काड़ दूँगा, मैं, A को काड़ दूँगा, क्यों, क्योंकि, B, provide higher return, at same level of risk, तो बोले, efficient portfolio में selection criteria, क्या होगा, बोले, select कीजिए, security which provides higher return, at same level of risk, या फिर क्या हो सकता है, यह 10 हो सकता है, और यह 4 हो सकता है, तो इस condition में, मैं कौन से security, B, क्यों, क्योंकि, B, provide same return, at lower level of risk, select the security which provides same return, at lower level of risk, या फिर, ऐसे security के सुजिए में return भी जाता हो, और रिस्क भी कमा, point number 3, टिक, तो पहले क्या निकालेंगे, efficient portfolio, और उसके बाद क्या निकलेगा, optimum portfolio, और optimum portfolio को किस बेसिस पे निकालेंगे, या तो utility function यूज करेंगे, अगर दिया होगा तो, या तो sharp ratio यूज करेंगे, अगर risk free rate दिया होगा तो, या फिर coefficient of variation, अगर कुछ ने दिया होगा तो cv, एक example ले लेते हैं, वो मैंने करवाया था आपको, a, b, c, d, e, f है, सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, efficient portfolio, अब efficient portfolio मैं कैसे निकालता हूँ, सुनना गया हाँ स, मैं क्या करता हूँ, मैं यह देखता हूँ, सबसे पहले risk, एक जैसी कहीं देखता हूँ, सर यह 5, यह 5, यह 5 और यह 5, सर पाच परशन इधर रिटन जा दे, a, a, inefficient हो गया, it means, a, भाई साब, सेम रिस्क पे कम रिटन दे रहा, तो, c, खरी देंगे, हम a क्यों खरी थे, आगे, अब इसके बाद रिटन कहीं सेम देख रही कि नहीं, रिस्क नहीं दिखरे, रिटन देखो, 18, 18, यह 6 और यहां, बी काटो, क्योंकि 6 परशन पे यहां, 7 परशन पे 18, यह 6 परशन तो, यह अच्छा है, और कुछ कट सकता है, कि और 5, 6, और कुछ नहीं कट सकता, इस तरह से निकालना पड़ेगा, तो, security A is inefficient in comparison to C, because C provide higher return, C provide higher return at lower level of risk, B is inefficient because D is, D provide same return, 18, 18 at lower level of risk, तो, hence, security C, D, E, F are efficient, ठीक है, तो अब हमने क्या निकाल लिया, efficient portfolio निकाल लिया, इसके बाद, चाहो तो, आप यह efficient frontier बना सकते हैं, इधर risk और इधर return, इसको corner portfolio भी बोलते हैं, corner, it means, हम यही वाली, इसके, यह वाली, जो corner पे न, यह वाली security purchase करेंगे, अपने portfolio में डालेंगे, risk ज़्यादा है, तो return भी ज़्यादा मिलेगा, आगे चलते, अब हमको क्या निकालना, optimum portfolio, after selection of efficient portfolio, अब हमको क्या select करना पढ़ेगा, optimum, optimum portfolio के selection के लिए, तीन चीजों के requirement होगे, या तो utility function दिया हो, ठीक है, utility function का मतलब highest utility, वो हमारे लिए best होगा, या तो star pressure के लिए risk free rate दिया, तो highest star pressure हो best होगा, अगर कुछ नहीं दिया, तो CV, lowest CV वो अच्छा होगा, utility function दिया हुआ है, मान लो, तो return minus risk, बात समझे है, return minus risk, सरी 0.3 कहां से आया, यह question में लिखा रहेगा, मैंने आपको पहले भी बता दिया कि अपना अपनी company का, अपना अपना standard होता है, 0.3 कोई 0.4 भी ले सकता है, अगर में return में से, अगर return जादा है, अगर return जादा है और risk कम है, return जादा है, risk कम है, तो पक्का पका utility highest ही आयेगा, बस, निकालने की कोशिस किया मैंने, और इसमें highest utility कितना आया, किसमें आया, यह आया, 8.3%, तो optimum security मेरे लिए क्या हो गया, अगर utility function नहीं दिया है, RF दिया है, RF दिया है, तो क्या निकालोगे, शार प्रेश्यों, आर, expected return minus RF divided by standard deviation, highest star pressure देख लेना, तो highest star pressure देख लोगे आप, और highest star pressure किसमें आया, security D, C, D, E, F, तो security D में, अलग-अलग answer आ सकते, security D में highest star pressure आया है, 2, तो security D हमारे ले क्या हो जाएगा, optimum, cv निकालना, तो आपको आता ही है, check करो, this is cv, cv निकाला, सबसे कम cv किसमें, सबसे कम cv, ये वाला देख रहा, security E, security is optimum, question sir, आई हुए कि, question ना कि बराब, एक question था practice में, वो साइद मैंने cover कर रखा होगा, yes, ये cover किया, और इसमें आपको कोई भी, optimum security नहीं निकाला, efficient, चलो check करते, सबसे पहले में risk, 4, 4, 4, 4, 8 अच्छा की 4, 4, 8 अच्छा, इसको काटा, और देखो, और देखो, पाच और पाच, तो सर्फ पाच पे, 9 अच्छा, इसको भी काटा, और कोई है कि नहीं, तो efficient security और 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 देखो नहीं, और कुछ हो सकता है, अब सुनना ध्यान से, अब यहां दिमाग दोड़ाना थोड़ा सा, 6 पे, 8 कमारों, यहां 5 पे, 9 कमारों, तो इनका अपस इसको काटो, ठीक तो efficient security कौन सी हो जाएगे, A, C, A, अब वो बोल रहा है, आगे question में, कि मान लो कि हम 75% किसे में लगा, A में और 25% C में, और इनके बीच में positive correlation है, तो बताइए हमको लगाना चाहिए, कि नहीं लगाना चाहिए, तो सर जी, पहले आप, पहले आप एक काम करो, expected return of portfolio निकालो, 75% किसे में लगा रहा है, A में, 8 x 0.75, 12 x 0.25, तो कितना 9%? और standard average 2 की perfect positive correlation है, तो छोटा वाला formula लगेगा, 6% तो अगर मैं portfolio में पैसा लगाता हूँ, तो 9% की कमाई होगी, पर risk कितना है, 6%, जबकि सिर्फ E में लगाता हूँ, तो यहाँ भी 9% की कमाई है, लेकिन सिर्फ 5% risk पर 9% की कमाई है, तो सर पोर्टफोलियो आपके लिए अच्छा नहीं है, इसकी अपेक्छा तो आप security A में पैसे लगा लीचे, ठीक, एक कोशन कहां का, यह PM का डाला हूँ, आगे चले, यस, चलो जी, आगे चल रहा है, आगे और एक चीज है, और वो है, पोई निम्बर 7, matrix approach for selection of optimum portfolio, कोशन आने के chances कम हैं, पर पहले कभी डला हुआ था, इसलिए में यह करवा रहा, matrix approach, इसमें होता क्या है, इसमें हम matrix approach से, portfolio को चूज करते हैं, matrix approach, selection करते हैं, matrix approach से, matrix approach से कैसे गाम होता है, बिटे, हम लोगों ना, अपना एक standard set कर लेते, समझा दो हूँ, यह सब कोशन में दिया रहेगा, suppose, हम कहते है, return, risk, और liquidity, तीन criteria हमने decide किया, return, risk, और liquidity, और return क्या होना चाहिए, higher होना चाहिए, simple सी बात है, यह दो हम जानते हैं, पर एक target है, और target हमने क्या लेका है, return 14% से ज़्यादा होना चाहिए, एक target, यह सर यह कहाँ, यह standard हमने अपने लिए set कर दिया, कि return 14% से ज़्यादा होना चाहिए, एक criteria, ठीक है, अब एक बाद बताओ, target मेरा कितना, 14, मैं एक stock देख रहा हूँ, जिसका return है, 16%, 14 से ज़्यादा, हमारे लिए अच्छा की बुरा, अच्छा, तो हम ना उसको score कर देंगे, अगर 14% चाहते हैं हम लोग, target 14, और 14% ही मिल रहा, तो हम कहेंगे 100 number होई, 100 number, और 14 से ज़्यादा मिला, तो उससे भी 100 number से भी ज़्यादा, score दे रहा है, 100 से भी ज़्यादा number मिलेगा, ठीक, ओके सर, पर अगर 14% target है, और हमको सिर्थ 10% ही provide कर रहा है, तो मैंने का यार अब 100 से कम, इट मिन्स हम बेज बना रहे हैं, ज़्यादा तो 100 से ज़्यादा number, कम तो 100 से कम नम्बर, risk, risk कितना है, 8% target risk, अब सोच के बताना आराम से यहाँ दिमाख चलाना पड़ेगा, risk हम क्या चाहते, कम से कम हो, कम से कम हो, इसका मतलब है, अगर risk 8% से कम होगी, तो हम ज़्यादा number देंगे, 100 से ज़्यादा, अगर 8% से ज़्यादा होगी, तो भई, risk तो ज़्यादा, फिर तो हम कम नम्बर, हम नम्बर देने वाले हैं, बस और कुछ, लिक्विडिटी, लिक्विडिटी क्या है, लिक्विडिटी का मतलब यह है, सर, कि हम जो stock में पैसा लगाते हैं, वो जल्दी से जल्दी पैसा, लिक्विड, मतलब हमें cash में convert हो जाना चाहिए, जो इतने जल्दी cash में convert होगा, हमारे लिए अच्छा है, हमारे लिए अच्छा माना जाएगा, हमारा target days कितना है, वह चार दिन अगर दो दिन में दो दिन है liquidity किसी stock दो वाव खुसी का ठिकाना नहीं पर अगर पास दिन है तो भी आप कम नंबर देंगे हम नंबर देने का काम कर रहा है और फिर total score को हम add कर देंगे total score को add करेंगे और जिसमें highest score आएगा वो portfolio हमारे लिए अच्छा है ये भी selection का criteria है चलो जी सबसे पहले expect return a 15 परशन और वी क्या तो क्या score निकाल सकते है यस 15 by 14 11 by 14 107 और 70 एक percentage निकाल रहा हूं standard deviation 10 और 7 तो ठीक है सर 10 by 8 वीटे 10 by 8 नहीं होगा आप 8 by 10 होगा मेरे खिया से इतना common sense लगा रहा है ना आप 10 by 8 से ऐसे में तो score 100 से जादा जाएगा होना क्या चाहिए 8 by 10 ठीक है सर बाकी मैंने detail में class में discussion किया है यह score आ गया ऐसी liquidity score liquidity score भी आ गया और सबको जोड़ दिया तो बुलो इसमें ज्यादा score है इसमें ज्यादा score है तो हम कौन सा security purchase करेंगे भी ठीक and point number कितना हो गया है यह सेवा आप करते पॉइंट नमबर एट कि सब इसका नाम क्या है यह question डला हुआ था इसका नाम लिग देता हूं इसका नाम है आठ corner portfolio यह वैसे तो मेरी class number 30 में है जो बच्चे मेरी class किया हो class number 30 में देखो कि तो यह मिलेगा corner portfolio पर मैं इसको यह करवा देता आप कॉर्णर portfolio होता क्या है सर पहले यह बताए कॉर्णर portfolio का मतलब यार वो किया था नामने कौन सा efficient इस तरह से हमारा था और यह था तो यहां एक portfolio हो सकता यहां एक portfolio हो सकता है इसका इसका lecture डाला हुआ है यह वाला corner पर और यहां एक portfolio में 3 stock हो सकते हैं चार हो सकते हैं मालो यहां है यह portfolio का नाम क्या X यह portfolio का यह portfolio का चैट और X portfolio में कितना stock है ABC वाय में कितना ABC और Z में 3-3 stock है ठीक है okay sir an investor has two portfolio known to be minimum variance set for population of three security ABC तीन stock है एक है portfolio X और एक है portfolio Y ठीक है जी okay sir आगे कर portfolio X मतलब यह portfolio X है portfolio X में 3 security weight कितना 0.3, 0.4, 0.3 और portfolio Y है और उसमें weight कितना 0.2, 0.5, 0.3 it is supposed that there is no restriction on short sell short sell कर सकते हैं मतलब minus में weight आ सकता है what would be weight for each stock for a portfolio constructed by 5000 in X इसमें कितना रुपया लग रहा है 5000 और इसमें कितना लग रहा है 3000 तो बताई इसका weight कितना इसका weight कितना इसका weight कितना हो जाएगा यह 5000 को हम बाट देंगे 30 percent 40 percent 30 percent यह बाटा और यह बाटा तो total यह आ गया हम यह मानते हैं सुनना ध्यां से बिटे कि stock X में जिस proportion में ABC है इस portfolio X में जिस proportion में ABC है सेम proportion में इसमें भी stock ABC होगा सर्थ समझ नहीं है समझाता हूं यह portfolio X है यह portfolio Y है अगर देखो इनका change देखो यह कितने से बड़ा सर यह 1 से बड़ा 1 से बड़ा तो सर यह 1 से कम हो गया है और इसमें तो change होगा है ठीक है इसमें आगे जो भी changes हो गए वैसमें चैंज होग तो इसमें भी change होगा इसमें भी change होगा इग्जाम में क्या पूछा जा रहा है बुक्रा ड़ा है वेट आप आप A में अगर हम change करते हैं तो बता यह वेट आप B कितना ह Coco समझना है संबोर सपोज़需 इंवेश्टर invest 4,000 out of 8,000 in security A, सुनना बिठे, यहां 50% लगा रहे है, security A में 8,000 में से 4,000 रुपिया लगा रहे है, मतलब 50%, मतलब सर देखो, यह एक से बढ़ा था, तो यह एक से कम हुआ था, right, अब की बार यह 3 से बढ़ रहा है, 0.3 से बढ़ रहा है, तो सर यह भी 0.3 से कम हो जाना चाहिए, मतलब इसका वेट कितना आना चाहिए, 0.2, 0.5, और इसका वेट तो 0.3 ही रहेगा, मतलब सर यह वेट आएगा, बात कहता है, yes, common sense अगर लगाओगे, तो, how he will allocate the balance between security B and C to ensure that portfolio is on the minimum variance, minimum variance set, minimum variance, मतलब यह minimum variance C है, ठीक है, अब वैसे तो common sense लगा के दिख गया, 0.5, 0.2, 0.3, लेकिन, यहाँ एक line बनाई गई, critical line, इसको मैंने detail में समझाया हूँ, इसका अभी lecture upload है, यही वाला lecture upload है, description में देखो गया, और एक equation बनाए गया, equation है, y is equal to, mx plus c, y का मतलब, y का मतलब बोले, c को भी भूल जाओ, यह है y, इसका मतलब 0.4, 0.4, 0.3 into m plus c, ऐसे equation, 0.5 is equal to, 0.2 plus c, actual में यह क्या है, यह कुछ है नहीं, मैं change निकाल रहा हूँ, कि इसमें इतने का chance, तो इसमें कितने का chance, इसमें एक minus होता है, तो इसमें एक plus होता है, बस वह चीज मैंने निकाल ला है, तो यहाँ m का कितना आ गया, minus 1, और फिर इसको मैंने कहां किया, इसको equation 1 में put कर दिया, तो c का value आ गया, 0.7, यहां तक ठीक है, अब इस 0.7 को मैं इसमें रख देता हूँ, कहीं भी रख देता हूँ, मेरा answer आ जाएगा, it means, अगर मैं करूँ, अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है, weight of b, अगर मैं इसको लिखू, weight of b is equal to, m, तो m क्या है, minus 1, into, weight of b, weight of b कितना है, 0.5, plus, c का मतलब क्या है, 0.7, अगर इसको solve करूँ, तो weight of b कितना आ जाएगा, 0.3, it means, weight of a हमको पता लग गया है, yes sir, weight of a कितना है, 0.5, weight of b कितना है, 0., तो weight of c कितना जाएगा, 0.2, यह equation से करना जरूर ही है, हाला कि जब मैंने देखते ही समझाया था, तो यह आ गया था, 0.5, 0.2, 0.3, वोई काम यहां भी हो रहा है, 0.5, 0.2, 0.3, यहां देख लिए, 7 में से 5 गए, यहां 2 जाएगा, और यहां 3 जाएगा, ठीक, अब बता दो भई, ए में कितना पैसा लगेगा, 4,000, बी में कितना पैसा लगेगा, कैल्गूलेटर रहा ही, 8,000, इन्टू, 0.2, 1,600, C में कितना पैसा लगेगा, 8,000, इन्टू, 0.3, 24, बस कतम, यह question already डला हुआ है, कहां मिलेगा, आपको यह description में जाओगे, डिटेल में, बहुत डिटेल में discussion किया है, करीब-करीब आदा घंटे का lecture है, आदा घंटे में हो जाए गए, ठीक है सर, बात समझ में आ गए, यह क्या था, point number 8, modern portfolio theory में, और एक था वैसे, any stock, बहुत सारी stock है, हम यह मान के चलते थे, और फिर हम निकालते थे, पर वो उतना relevant नहीं, उसके questions भी नहीं है, तो वो मैं यहां revision में नहीं कर भा रहा हूँ, तो देखा जाए, तो modern portfolio theory में, total मिलाकर 8 points बढ़ा है, फटा-फट से देख लेते, MPT खतम हमारा, आगे क्या कर रहा है, capital market theory, CAPM, जल्दी जल्दी देख लेते, पहला point क्या किया, introduction, ठीक है सर, दूसरा point क्या किया, expected return and risk of single stock, वो दो basis पे था, on the basis of, on the basis of past data, on the basis of probability, coefficient of variation भी किया था बीच में, फिर उसके बाद क्या सिखा, expected return of portfolio निकालना, अब फिर उसके बाद correlation, correlation में हमने खास बात क्या पढ़ा, अगर perfect positive है, तो risk नहीं कटेगा, perfect negative तो risk कटेगा, optimal weight देना पड़ेगा, other than plus one minus one है, तो risk कम होगा, पर zero नहीं होगा, ये बाते पढ़ा, उसके बाद हमने का हम risk free में पैसा लगा है, क्या होगा, उसके बाद क्या पढ़ा efficient portfolio, optimum portfolio, उसके बाद क्या पढ़ा, matrix, matrix approach से, कैसे आप portfolio का selection करोगे, उसके बाद क्या पढ़ा, corner portfolio, अब आगे हम कहां चाल रहा है, capital asset pricing model पर, ठीक है, चलते हैं, हाँ जी बच्चो, part number one, modern portfolio theory, खतम हुआ, अब बात करते हम, part number two, जिसको हम बोल रहा है, capital asset pricing model, या फिर आप capital market theory का थोड़ा सा extension समझ लेजे, capital market theory भी समझ लोगे, तो कोई दिकर नहीं, सबसे पहले बात करेंगे, introduction, फिर बीटा का calculation, फिर बीटा of portfolio, बीटा management, calculation of alpha asset pricing, total risk, systematic risk, and unsystematic risk, assumption of CAPM, हम नहीं करेंगे, सर्क्यों, theoretical है, तो यह आप देख लोगे, खुद से, और special question नहीं करेंगे, special question मतलब वो question जिसमें, कुछ न कुछ problems है, concept से related, जिसके आने के chances कम होते, तो यह भी हम नहीं करेंगे, बाकी, जिन लोगों ने class किया है, वो एक बार देख लेंगे, तो capital asset pricing model, आखिर modern portfolio theory में, ऐसी क्या problem थी, जिससे capital asset pricing model को आना पड़ा, वजह सुनना, बात यह है कि आपने कहा कि, दो ऐसी security में पैसा लगाना, MPT, Markovic जी बोलता है, दो ऐसी security में पैसा लगाना है, जिसका आपस में correlation negative है, इट मिंस आप diversification कर दीजे, एक से ज़्यादा stock में पैसा लगाईए, रिलाइस में भी लगाईए, टिसको में भी लगाईए, अमबुजा सिमेंट में लगाईए, स्टेड बैंक आप इंडिया में लगाईए, अगर बर्बाद हुआ तो कोई भी एक होगा, बाकी लोग तो बच जाएगी, वहाँ से तो आपका पैसा बचेगा, लेकिन बिटे बात सोचने वाली है, अगर पुरा economy ही खराब हो गया, पुरा economy डाउन हो गया, तो फिर कैसे बच होगा, कितना भी डाइवर्जिफिकेशन करो बर्बाद, कोवीड नाइटीन दिख रहा है आपको, economy क्या होने वाला हो सकता, खराब हो जाए, वैसे भी तो अभी condition खराब है, तो आप कितना भी डाइवर्जिफिकेशन करो कोई, इट मेंस उनका ये कहना है, C.A.P.M. का, कि यार आप डाइवर्जिफिकेशन करके, अनसिस्टमाटिक रिस्क से बच सकते हो, इट मेंस company related रिस्क से तो बच सकते हो, कि यार एक company में problem आएगी, बाकि सब में नहीं आएगी, लेकिन systematic रिस्क से नहीं बच सकते, जो market related रिस्क है, उससे नहीं बच सकते, उसको किस तरह से manage करना है, ये बात का पढ़ना में, capital asset pricing model, नाम से क्या लग रहा है, capital asset price, capital asset का price निकालना सिखेंगे, capital asset मतलब share का price निकालना सिखेंगे, और decide करेंगे कि हमें share खरीदना चाहिए, कि नहीं खरीदना चाहिए, इस model का मुख्यूदेश ही है, capital asset price, सब प्राइस तो stock exchange में दिया होगा, वो वाला प्राइस नहीं, theoretical price, और उसके इसाब से आप अनुमान लगा होगे, कि share खरीदना है कि नहीं खरीदना है, हो गया, चल रहे, अब यह तो मैं सब्सक्राइब से नहीं तो सबसे पहले introduction, तो introduction में इनका पहला तो यह मैंने आपको बता है, दूसरा यह है कि modern portfolio theory में बहुत सारा data चाहिए होता, expect return, standard deviation, correlation, A, B, A, C, A, D, वगेरा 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 वगेरा, के बीच में correlation निकालना होता है, लेकिन प्रस प्रॉब्लम यह है कि दो stock जो की अलग-अलग sector के है, उनके बीच में correlation निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो क्यों ना बीच में market को रख दिया जाए, market का A के साथ correlation, market का B के साथ correlation आप निकाल सकते हो, और market का जो relation निकालो के आप किस के साथ, stock के साथ, उसे में बीचा बोलना है, start करूँगो, उसमें कुछ कैलकुल प्लस माइस होगा, बीचा होगा, it means, हम, हमारा target यह है, कि हम market के साथ relationship निकाल है, ठीक, ठीक, there are many problems in modern portfolio theory, it is too much data demanding, expect return, standard division, और difficult to find out relationship between security and of different sector, यहां देखो A का B के साथ, B के साथ, इस तरह से, यह किसमें है, यह है आपका MPT, modern portfolio theory, जबकि हम, हम, बात जो करेंगे, वो करेंगे economy के साथ, economy मतला market का A के साथ relation, market का B के साथ, market का C के साथ, market का D के साथ, ठीक, तो यहां जो बात की जाएगी, किस में, अपना CAPM में, वो किस मेंटर पर बात की जाएगी, systematic risk, जबकि हम modern portfolio theory में, total risk के विस्टे में, जो systematic भी हो, जो unsystematic भी हो, ठीक, ओके सर, सर अंतर क्या है, systematic risk, systematic risk का मतलब market related, और unsystematic का मतलब company specific, क्या systematic risk से बचा जा सकता है, नहीं, unsystematic risk से बचा जा सकता है, divergification करके, ठीक है, यही बाते हैं, जो दिखते हैं, in MPT, we focus on standard deviation, MPT में, हम standard deviation पर बात करते हैं, जबकि, हम unsystematic risk को eliminate कर सकते थे, किसके, with the help of divergification, but systematic risk cannot be eliminated, with the help of divergification, in CAPM, we focus on systematic risk, तो risk, कितने टैप की होती ही दो, systematic, unsystematic, systematic risk, market related, unsystematic, company specific, क्या avoid कर सकते हैं, नहीं कर सकते, इसको avoid कर सकते, with the help of divergification, इस risk का measurement किया जा सकता है, बीटा के थू, this is difficult to measure, example होगे, inflation के change होने से, क्या सारी company को फर्क पड़ेगा, कि एक company को, सारी company को, inflation के बढ़ने से, rate of interest के बढ़ने से, क्या सारी company को फर्क पड़ेगा, yes, action rate के बढ़ने से, action rate के बढ़ने से, क्या सारी कंपनी को फर्क पड़ेगा हां सर हां और पॉलिटिकल रिसक से भी साफिरी कंपनी को फर्क पड़ता है इस इस सिस्टमाटिक रिसक अंसिस्ट में लेबर का प्रॉब्लम लेबर का प्रॉब्लम एक कंपनी में हो सकता बाकी कंपनी में जरूरी नहीं है कि नहीं तो फिर कुछ लोग ऐसे ही भी लिखते है आरेफ प्लस बीटा आरे माइनस आरेफ इसे रिस्क प्रीमियम और यह सेंसिटिविटी इंडेक्स यह तो पता है आपको ज्यादा तो इससे हम क्या निकाल रहेगे जिसको आप आरी भी बूल सकते हो के भी बूल सकते हो अगर कोश्चन silent है तो required rate of return और expected return हम एक ही मान के चलते हैं ठीक आरे माइनस आरेफ क्या आता है रिस्क प्रीमियम यह एक्क्वेशन तो आपको बच्च्पन से पता है security market line सुन अध्यां से आरेफ है आरेफ है आरेम है a b c यह तीन स्टॉक इसका बीटा पॉइंट फाइफ तो इसका required rate of return निकल सकता है या 6 10-6 8% इसका 10% इसका 12% it means बीटा ज्यादा बीटा मतलब risk systematic बीटा ज्यादा है sir तो return भी ज्यादा चाहिए बीटा कम है तो return भी कम चाहिए तो क्या होता है systematic यह होता security market line जिसमें इधर लिखा जाता expect return और इधर क्या लिखा जाता इधर लिखा जाता बीटा systematic risk और यह कहां से start होती है कभी भी risk free से start होती क्योंकि risk free का बीटा क्या होता है जीरो अब जैसे यहां है 0.5 तो return कितना है यहां है बीटा 1 तो यह हो गया तो यह जो लाइन है इसको बोला जाता security market security market line का equation बन सकता है 6 यह fix है यह क्या है 4 यह भी fix है बस बीटा change करते चाहिए और इस बस यह बिटे यह variable हुआ यहां change करते चाहिए answer आता जाएगा बीटा ज्यादा return ज्यादा बीटा काम रिटन ज्यादा ठीक है जैसे security market line अब सवाल है point no.2 बीटा कैसे निकालते बीटा तो बीटा के विसमें मैंने आपको पहले बहुत पहले यह जब class regular class उसमें समझाए होगा market मालो market 10% से गिरा तो stock का return 20% से गिरा तो stock market 10% से stock 20% से तो हम कहते कि उस stock का बीटा क्या है double two times formula क्या है वैसे बीटा का देखोगा तो बीटा is equal to change in stock return divided by change in market return पर मैंने आपसे बोला था कि यह formula तब ही लगेगा जब दो साल का return दिया हो तो आराम से change निकालो कि लेकिन जब बहुत सारे year का information होगा तब दिक्कत में आईगी तब बीटा निकालने का formula किस से निकालो कि least square method से standard deviation of stock divided by standard deviation of market सर वही तो है standard deviation of stock into correlation के साथ multiply करना होता किया सर बीटा जो निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं लिस्ट square method जिसकी line कहां से start होती alpha अब सुना हैं से मैंने आपको बताया था यह लो बटे यह ले लो यह हो गया stock और यह हो गया market market का return में change होगा market का return तो क्या stock के return में भी change होगा हाँ तो हमने यहां dot दे दिया फिर यहां dot दे दिया लेकिन सवाल यह है क्या यह इसी line पे आएगा नहीं कुछ बार तो हो सकता है कि market यहां आए slope market यहां आए पर stock return यहां आना चाहिए जबकि आ गया है यहां वाय बार यहां होना से डाउन होना चाहिए बीटा टू है लेकिन हो सकता वह 22 पर्शन से डाउन हो जाए तो वह जो दो पर्शन एक्स्ट्रा है ना वह किस वज़ाए से उन्सिष्ट्माटिक रिस्क की वाजा से तो यह जो है यह 10 पर्शन से बढ़ा है वीट पर्शन होना चाहिए पर यह जो अंतर आया अक्स्रा, यह किसकी वज़ा से? Unsystematic वज़ान से. तो यह जो line है जो कहाँ से start होती? alpha, यह वाला alpha दूसरा है, यह alpha से start होती है, alpha, और मुझे क्या निकालना होता है? मुझे निकालना होता है, Y, y bar, तो Y bar का formula बन सकता है, यस, यह बना, जिसको बोलते है characteristic line alpha जहां से line start होती जैसे RF से line start होती है वैसे alpha से line start होगी plus beta और यहां क्या है market it meant market 10% से बढ़ा तो beta है 2 तो यह कितने percent से होगा 20% से और line जहां से start होगी उसको भी क्या करोगा plus alpha क्या से निकला जाता हुआ मैं आपको समझा दोगा ठीक आओ देखे लिए अच्छा एक formula मैंने बताया था किस चीज़ का beta का formula standard deviation of security divided by standard deviation of market into correlation इस formula के थूँ और एक formula बन सकता है क्या होगा standard deviation of security को y ले लिया market और correlation का formula यह है कोवेरेंस वाय एं डिवारेड़ बाइस्टेंडड डिविशन ऑफ इंट्टेंड डिविशन अब वाइक को य कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या बचेगा बचेगा बट्टी यह covariance of y and market divided by variance of market यह formula आपको याद रहना चलो इट मिंस बीटा की total मिला कर कितने formula तीन फर्ष्ट यह कब लगेगा जब दो साल का ही return दिया रहेगा यह और यह तो कभी भी लग सकता ठीक है ओके सर सब बीटा पर question हो जाए क्या होगा साया देका देख लेते हैं है जी return on stock a and market portfolio for a period of six years are as followers यह है सर इस्टॉक यह है market सबसे पहले आपको निकालना characteristic line इसके लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा पहले बीटा और systematic risk और unsystematic risk निकालना खेर यह तो मैं आगे पढ़ाऊँगा तो इस matter पर अभी मैं कोई discussion नहीं करूंगा मैं सिर्पर सिर्फ CL के matter बात करूंगा बीटा के तो बीटा का formula covariance xy divided by standard division of market square चलो निकाले क्या यस चेक करोगे यह दिया है 12345 ठीक x दिया और यह market दिया यह आगया आपका x बार और यह आगया आपका y बार मतलब market x-x बार करोंगे y-y it means मुझे formula के लिए क्या चाहिए where covariance किसका एक्स का market के साथ तो यह हो गया market यह हो गया एक्स इन दोनों को multiply करूंगा ठीक और इसके अलवा मुझे क्या चाहिए मुझे चाहिए variance of market तो यह आगया variance of market divided by this is variance of market आगया ठीक और standard division of covariance कितना है यह आया covariance तो this divided by this तो क्या जाएगा आपका बीटा बीटा का यह निकाला है कि मैं आगे निकालूंगा इसकी मुझे अभी जुरूरत नहीं मुझे systematic risk unsystematic risk से कोई मतलब नहीं अब क्या हुआ अब इन्होंने का बीटा बीटा का यह calculation नहीं है मतलब बीटा उधर ही निकल गया होगा चेक कर लेत एक बार बीटा यह निकाल लेता हूं कितना है covariance 48.25 divided by 40.14 48.25 divided by 40.14 तो सर जी यह आगे 1.202 इस बीटा ठीक पहला कामा को बीटा निकालना पड़ेगा cl अब सुनो formula क्या था y bar is equal to alpha plus beta x cl का formula अब यार मुझे alpha चाहिए मुझे y bar मालूम है कि हाँ sir y bar मालूम है कहां से y bar मालूम है बैटी यह देखो y bar y bar का मतलब यहां यह होगा 6.33 percent okay sir मतलब y bar का मतलब यहां stock का return होगा yes तो six point इसको इधर कर देंगे 6.33 बीटा मालूम है कि बीटा निकाल लिया और market का return मालूम है कि yes और market का return का है market का return है वैसे वैसे मेरा security का return change होते जाएगा this is characteristic line बस यह equation बना के आपको छोड़ देना होता बात करता है ठीक है जी okay sir बिल्कुल simple एक question और उठाया है मैंने beta गा तीन साल दिया है market का a का b का आपको बीटा निकालना किस का a का और b का क्या निकल जाएगा राम से yes सुनों गे दियांसे year लिखा x लिखा y लिखा marketing मतलब यह बड़ी table बनेगी कि yes sir अब क्या करना है अब यहां से यह निकल गया x बार यहां से निकल गया y बार अब और क्या निकल गया है market का x minus x bar y minus y bar m minus m bar तो market का मुझे चाहिए होता है variance और यह निकल गया market का variance market का variance अब x covariance x का market के साथ covariance y का market के साथ तो यह निकला covariance x का market के साथ covariance y का market के साथ तो यह निकल गया x का beta यह निकल गया y का beta बीटा calculation पर पक्का एकात question करके जाओगे क्योंकि question आ सकता है बीटा पर तो पहला point में हमने सीखा की introduction CAPM क्यों आया दूसरे point में क्या पढ़ा बीटा का calculation and characteristic line तीसरा point आ गया beta portfolio simple है इसमें कुछ समझाने वाली बात ही नहीं है वैसे भी beta portfolio derivative से हम पढ़के आ रहा है beta portfolio मतलब weighted average beta सब्सक्राइब को सब्सक्राइब ABCD तीनी चार स्टॉक है कितना पैसा लगा दो लाक एक लाक और beta है कैसे निकालोगे weighted average beta and weighted average beta जो निकालोगे आप बेटे दो तरीके है या तो सीधा निकालो या तो टेबल से निकालो ABCD amount weight weight into beta तो यह आ गया weighted average beta alternative आप टेबल से भी निकाल सकते इस वेटेड़ बिल्कुल सिम्पल है question आने की उमीद है पर बड़े question आएगी वागे कर बहुंगा सर्फ beta portfolio का कोई question है कि beta portfolio निकालो बैटे ऐसा question सिर्फ अकेला नहीं है उसके साथ और भी कुछ points हो कि तो आगे आएगी सब्सक्राइब एक question उठाया है अच्छा question लगा था इसलिए मैंने उठा लिया वीच वे the following information is available in respect of security equally premium return दे रखा 15% market का return दिया 15% मतलब सर security x का return कितना है 15% और market का भी return है 15% मतलब security का सर बीटा हुआ one बिल्कुल इतनी बास समझी में आदी है treasury bond 7% सर रिस्क-free हां लेकिन वह trading किस पे हो रहा 140 पे हो रहा तो रिस्क-free rate कुछ बच्चे 7% बोलते सर 7% नहीं आएगा साथ डॉलर इंट्रेस्ट है साथ डॉलर क्योंकि face value तो 100 होता लेकिन जो market में price चल रही उसके लिए तो मचे 140 खर्च करना पड़ेगा तो रिस्क-free rate बीटा आगे वन रिस्क-free rate आएगा 5% 7 divided by 140 into 100 यहां तक ठीक यहां तक कोई दिक्कत नहीं है को वेरेंस निकालना है मार्ट दिया है 225 परश्र कोवेरेंस को वेरेंस का फॉर्मुला को वेरेंस का यह कोवेरेंस xm divided by standard division of market square correlation भी दिया ठीक मांगा किया भाई standard division किसका निकालना market का और security का क्या बीटा मालूम है यास क्या कोवेरेंस मालूम है यास तो क्या यह निकल सकता है यास तो इसके standard division of market निकल गए और standard division of market निकला तो हम बीटा का दूसरे वाले formula में put कर सकते correlation वाले formula में यह पता है हम को यह पता है यह पता है तो क्या x निकल जाएगा यस यह question अच्छा था मेरा favorite question में से एक है ठीक है सर अच्छल आगे चले यस चलो जी आगे चल रहे है और यह रहा question मतलब यह हो गया हमेरा calculation वीटा हो गया portfolio वीटा हो गया अब बात किसकी कर रहे है अब बात कर रहे हम बीटा management टीक है बीटा management क्या होता है तो जरा सुनो मेरी बात ठीक से समझना tension खतम हुझा है stock market में हमने already पैसा लगा रखा है और portfolio और portfolio का बीटा है 2 मतलब market बढ़ेगा तो double से बढ़ेगा हमारा portfolio मेरा question यह है हमको ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में market तो और बढ़ेगा जादा बढ़ेगा अगर ऐसा लग रहा कि market बढ़ेगा तो सर अपने आपने जो portfolio बनाया है जिसका beta 2 है उसको बढ़ाओ बीटा 3 करो पीटा 3 करोगे तो यार मार्केट बढ़ना है तो आपका तो तीन गोना ज्यादा बढ़ेगा तो सर कैसे करें पहला तरीक आपके पास security है portfolio है तो बहुत सारे stock होगे ऐसा stock जिसका बीटा बहुत काम है उसको हटाओ और उसकी जगह नया stock लाईए जिसका बीटा बहुत ज्यादा मतलब सब्सक्राइब कर देंगे हम एक stock को दूसरे stock के साथ replace कर देंगे बिलकुर या फिर दूसरा क्या है दूसरा क्या है आपको मालुम है कि market बढ़ने वाला कमाने वाले हो पैसा उठाओ risk free से risk free से पैसा उठाओ और जितना पैसा लगा है और पैसा लगा हो ये भी तरीका मतलब risk free asset के तूम भी काम कर सकते हो और तीसरा काम क्या अच्छा और सर ऐसा लग रहा कि market down होने वाला है सर तो दिक्कत है, फिर तो जो जादा रिस्क की security है, जिसका बीटा है, उसको हटाईए और कम रिस्क की security अपने portfolio में जोड़ दीजें या फिर क्या तरीका है, रिस्क आप वहाँ से stock market से पैसा निकाल लो अभी और अभी risk free asset में लगा दो यह हो गया it means आपके expectation क्या उस पर depend करता है और तीसरा beta management किस के थू किया जा सकता है future के थू भी hedge किया जा सकता है जो already हमने कहाँ discuss किया है dairy बढ़े beta management means changing of beta on the basis of market expectation अगर market आपको लग रहा है कि गिरने वाला गिरने वाला future में तो portfolio beta आपको क्या करना पड़ेगा कम अगर ऐसा लगने है रहा है कि बढ़ने वाला तो portfolio beta क्या करना बढ़ाना पड़ेगा और यह कम या ज़्यादा करने कि कितनी method से तीन तरीके पहला risk free security को use कीजी दूसरा replace कीजी वन security को दूसरी security के साथ तीसरा stock index future यूज कर सकते है पर यह already हमने कहां covered करके रखा है derivative में cover कर लिया एक में समय यह दोनों ही चीजे सीखने है बस बात करता एक ही question उठाया है इसका अच्छा question दिखा एक example एक दो example ले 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 की भी कर सकते है मैं सीधा कर रहा हूँ पाच लाग इंटो 1.2 तीन लाग इंटो 2 एक लाग इंटो 0.5 तीन लाग इंटो 0.8 divided by 12 लाग इस बीटा और पोर्फोलियो इफ वी वांट टो इन्वेश्ट रूपिस 3 लाग इन रिस्क फ्री अभी क्या है इसके अलावा भी आप 3 लाग रुपए और लगा रहे हो रिस्क फ्री का बीटा क्या होता है 0 तो ठीक है ना सर प्लस 3 लाग और जोड़ देंगे इंटो 0 ऐसे भी कर सकते हैं लब ऐसे ये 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 तो आल्री लगा 30 लाग इंटु än 2 लर्ड़ टोटल पहले 12 लाग का पोर्ट फोलियो था अब कितने का पोर्टुれ 키ो ओग हो गया और दूसरा क्या तरीका था वही बारा लाग औरल्री लगा है जिसका बीटा कितना है ये प्लस आया कितना और 3 लाक जिसका बीटा है 0 तो answer तो क्या आएगा answer तो एक ही आना है yes 0.993 ज्यादा अच्छा method यह है ठीक है अगे चले yes अच्छा और भी point था क्या बुलें we want to reduce beta portfolio to 0.85 यह जो beta portfolio है न हम इसको 0.85 करना चाहते 0.85 ठीक है how much amount to be invested in risk free x ले लो calculation of amount to be invested in risk free so that beta portfolio is equal to 0.5 तो यहां लेगा 0.85 sorry 0.85 12 लाक इंटू यह और x कितना पैसा लगा into 0 तो 12 लाक प्लस x फिर इसको solve किया होगा तो कितना पैसा invest करेंगे हम risk free में 3,41,647 ताकि portfolio का beta कितना आ जाया 0.85 अगला एक्जामब है suppose there are three stocks in our portfolio तीन श्टॉक है A B C 8 4 3 बीटा दिया हुआ portfolio बीटा यह तो निकाल ही लोगे 8 दिस दिस दिवाइट पंद्रा चार बादा और 3 पंद्रा लाग suppose we want to replace security C with D having beta 1.25 C को हटा रहे हो और D को add कर रहे हो C का beta कितना है 3 और D का कितना है 1.25 इसका मतलब समझ रहे हैं आपको लग रहा कि market डाउन होने वाला तभी तो higher जो बहुत ज्यादा highest जिसका beta उसको हटा रहे हो ठीक है करना क्या करना कुछ नहीं है पंद्रा लाक इन्टु दिस माइनस जो हटा रहा उसको माइनस कर तो जो आ रहा उसको प्लस कर दीजिए हटाना है having lower beta with new security और एक नई security आएगी मतलब तीन लाक रुपए और लगाना है और जिसका beta क्या हो lower हो मतलब उसको क्या लेना पड़ेगा X तो बताईए कि beta ताकि portfolio के beta कितना हो जाए 1.75 हो जाए तो simple ही हो जाएगा लेका लेट एजियूम beta of new security be X so that beta portfolio मतलब इसको रखा हमने 1.75 15 लाक इंटी 1.933- ये जाएगा और ये आएगा 15 लाक इस equation को solve कर देंगे तो जो new security है अगर उसका beta 2.085 है तो फिर हमारा beta portfolio कितना हो जाएगा 1.75 और एक question, question क्या सीधा ये question आपके exam का question है एक company VSL, CSL, ML, APL, number of shares दिया है, market price दिया है, beta दिया, portfolio बीटा तो सर जी सबसे पहले सीधा amount दे देता हूपर amount नहीं दिया तो हमें amount से multiply करके क्या निकाना पड़ेगा portfolio बीटा पाच लाग, एक लाग, दो लाग, चार लाग, तो टोटल कितना आ गया है, जी, बारह लाग अब portfolio बीटा निकालेंगे, पाच लाग इंटु बीटा कितना है, 0.9 एक लाग इंटु वन दो लाग इंटु वन पॉंट फाइव चार लाग इंटु और टोटल में कितना जाएगा बाराल इस इस पॉर्टफोलियो बीटा कोई दिकत की बात है इबदफ पी एम 6 to reduce the beta, beta कितना करना चाते है 0.8 सोच के देखो अभी कितना है 1.10 अब beta कितना करना चाते है 0.8 तो सर जी आप ऐसा काम करो risk-free asset में भी invest करो तभी काम होगा और वही काम कर रहे हैं लोग let assume risk-free amount bx that portfolio beta should be 0.8 तो यहां क्या रखना है हमको 0.8 12,00,00 into this x into 0 इस equation को solve किया तो हमें risk-free asset में कितना पैसा लगाना पड़ेगा 4,62,000 ताकि beta portfolio कितना जाए 0.8 दूसरा क्या बोल रहा है बीटा हमें कितना रखना है 1.2 तो ठीक है कितना इसको x ले लिए जब इसको x ले लिए खास बात है यह minus में आया minus का मतलब समझ रहा हो आपको invest नहीं करना risk-free में अब खुछ सोचो ना पहले beta था 1.10 के आसपास 1.1 अब beta कितना रखना 1.2 इसका मतलब आपको risk-free से पैसे उठा कर आपको और market में लगाना पड़ेगा यह तो हमने पढ़ा था तो this is यह पैसे आपको उधा लेना पड़ेगा ठीक है आगे चलते हैं आगे evaluation यह भी काम का है बट्टे बिल्कुल ध्याँ हाज पॉइंट नंबर फाइफ पॉइंट नंबर फाइव में क्या है एवेलवेशन अप सिक्यूरिटी वेदर करेक्टली प्राइजड और नॉट बिटि होता क्या था इसमें होता ऐसे था आप expected return निकालते थे एस पर modern portfolio theory जिसमें आप total risk का यूज करते थे टोट और फिर आप क्या करते थे आप आरी या केई भी निकालते थे जिसको आप बोलते थे required rate of return required rate of return मतलब जितना बीटा है systematic risk systematic risk के हिसाप से अगर किसी company में systematic risk ज्यादा है तो ज्यादा return चाहिए अगर किसी company का systematic beta कम है तो कम return चाहिए कोई दिक्कत की बाती मतलब risk के हिसाप से return कितना suppose risk के हिसाप से मुझे बीटा को देखती हुए पंदरा person return चाहिए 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 पंदरा person 15% क्योंकि रिस्क है रिस्क है तो मुझे 15% मेरा required rate of return 15% और जबकी expected return है 20% expected return है 20% 20% मिलने वाला है जबकि चाहिए बुझे कितना 15 बोलो security खरीद लो sir खरीद लो क्योंकि जादा मिलने वाला जितना चाहिए उससे जादा मिलने वाला इस समझ में आ रहा है क्या security खरीदना चाहिए या security is under price सस्ती under price okay sir sir means expected return is more than required rate rate of return expert to security should be purchased this is under price लेकिन अगर यहां कि बीस पर्शन ना होके यह होता बारा पर्शन मुझे कितना चाहिए इस security से 15 मिलेगा कितना बारा मत खरीद हो कोई मतलब ने जितना चाहिए उतना भी तो नहीं मिल पा रहा ऐसे security को नहीं खरीदना चाहिए ऐसे security overpriced मैं किया लेकिन सर अगर 15 और 15 पर्शन ही है पंदरा चाहिए और पंदरा ही है ऐसे security को बुरला जाता security is correctly priced तिक वह चीज़े में नहीं है और सर मान लो हमको मिल रहा है बीस बीस पर्शन पीस मिलने वाला है और चाहिए पंदरा तो एक्स्टा कितना मिल रहा एक्स्टा मिल रहा पाच पर्शन और पाच पर्शन का नाम क्या अलफा यह वह वाला अलफा नहीं जो characteristic line कि में यूज किया जाता था यह अलफा दूसरा यह अलफा का formula बना expect return minus RE यह केई अगर यह positive है तो purchase अगर यह negative है तो ठीक है तो यह चीछ पढ़ा था हमने तो सबसे पहले calculate करेंगे following steps are applied for evaluating whether security is correctly priced or not expect return निकालो कि किसके सबसे modern portfolio theory फिर require rate of return निकालो कि किसके सबसे CAPM अगर expected return ज्यादा है मतला आपको ज्यादा मिलने वाला है तो खरीदो भाई ऐसे security वह को हम बोलते सस्ती security सस्ता अगर expected return जितना चाहिए उससे तो मत खरीद यह overpriced पर जितना मुझे require rate of return उतना मुझे मिलने वाला है तो हां ऐसे security को हमें खरीद लेना चाहिए ऐसे security को क्यों सर्क्रीदना चाहिए जितनी require rate of return उतना तो मुझे मिलने वाला है ना पर फिर भी कुछ लोगों का ये भी कहना कि सर आ यहां जो है यहां decision पे आपको कुछ नहीं करना है do nothing ठीक है पर फिर भी मेरे ख्याल से जितना require rate of return है उतना मिलने वाला है तो खरीद यह कि डिफ्रेंस क्या होगा expect return minus k इन दोनों के बीच का difference क्या कहलाता है alpha अगर यह positive है तो sir यह सस्ता है आप खरीद लो अगर यह negative है तो खरीदने की जुरुत नहीं अगर यह 0 है तो correctly price खरीद दिये बाकी do nothing भी लिख सकते है ठेक सरेकात question हो जाए यह से एक एक्जाम्पल है इस्टॉक A, इस्टॉक B expect rate 18% 25% बीटा दिया हुआ RF और RM दिया है वेदर security A and security B are correctly price तो सबसे पहले अब हमें क्या करना पड़ेगा CAPM के हिसाब से require rate of return निकालना पड़ेगा CAPM के हिसाब से 6% RM-15-1.2 तो 16.8 और इसका कितना और यह 9 समझ में आ रहा ना RF risk premium 19.5 यह क्या निकला required rate of return expected return कितना है 18% और इसका 25% अब सोच के बताना सोच के expected return सर जादा है मतलब सर हमको जादा मिलने वाला है यहां सोच expected return सर यहां भी चाहता है good इसको भी खरीद दोने की दोनों under price alpha निकल सकता है कि दोनों का alpha positive है तो क्या इन्हें खरीदना चाहिए यस पर ऐसा मांगा नहीं है उसने बस पोला है whether security A and security B are correctly price answer आएगा no दोने की दोनों कौन से under price यह वाला point important है यह arbitrage pricing theory में भी पूछा दाता है calculate market risk premium MRP निकालना at which both securities are correctly price और graph draw करने के लिए आजकल आता नहीं है तो इसको मैंने उड़ा दिया revision lecture में तो बनता नहीं यह graph wrap बनाने का तो वो रहा है कि मान ऐसा MRP बताओ ऐसा MRP बताईए जिस पर दोनों की security correctly priced हो सर इसका मतलब अगर हम यह लगाएंगे equation RF plus MRP into beta तो answer क्या आना चाहिए 18% तभी correctly price हो और एक बार equation लगाएंगे तो answer कितना आना चाहिए 25% दोनों को equate करने की कोशिश करेंगे यहां मैंने लिखा let assume both securities are correctly priced के यह का formula यह किसका security एक 18% मैंने यह माना correctly price है correctly price है मतलब इस equation को लगाने से क्या रहा चाहिए 18% RF पता है क्या नहीं RF और MRP दोनों निकालना है तो पुराना वाला RF तो ले नहीं शक्त है बीटा मालूम है हमको MRP को हमने MRP लिख दिया ऐसे 25 RF यह कट गया तो यह बचत MRP आ गया 23.33% और इस 23.33% को किसी भी equation में रख लेजिए इस equation में मैंने रखा तो RF आया minus 10% practically यह possible नहीं है पर mathematically वह minus 10 आ गया यह example था इसलिए यह RF ऐसा दिख रहा है कहीं कहीं figure में गरबड़ी है पर अगर actual question आगे आएगा actual question होगा तो RF कुछ और आएगा बस आपको यह बात ध्यान में रख रहें ठीक है ओके तो कितने points हो गए sir 5 क्या पढ़े हम capital asset pricing model पहला introduction दूसरा बीटा का calculation तीसरा था बीटा का portfolio बीटा फिर बीटा management चौह था उसके बात पाच्वा point हमने अभी किया alpha alpha निकालने का and six point उसके बाद seventh बात कता है asset की pricing मैंने फिर से बोल रहा हूं capital asset pricing model किसलिए यूज होता है sir asset की price निकालने के लिए और asset की price कैसे निकालते ही हमने security analysis में पक्का पड़ा होगा और asset की price निकालने का formula है P0 divided by D1 P0 equal to D1 divided by KE मैंने जी क्या यह formula पहले पढ़ा हुआ है sir ना जाने कितनी बाहर बिलकुल से हैं बस यह जो KE निकलेगा na KE किस के हिसाब से निकलेगा यह निकलेगा आपके CAPM के सबसे यह कौन सी price निकलेगी security की stock की price निकलेगी capital asset की price निकलेगी ओके सर सर actual price की नहीं भई theoretical price actual price तो stock action से पता करेगी मान लो सर theoretical price निकली जब हमने यह निकला और निकला है 200 रुपए बिलकुल सही यह theoretical price क्या है जितना future में dividend मिलेगा उसकी present value अगर मैं कोई share खरीता हूं तो 200 रुपए जो dividend मिलेगा उसका present value है 200 जबकि share market में पता किया तो share का भाव चल रहा है 300 यार कितनी बेखुपी है 300 देखकर 300 रुपए देखकर आप ऐसी चीज खरीद रहा है और जिससे आपको 200 रुपए ही मिल रहा है मत खरीदो security is overpriced महगी है हाँ अगर यही चीज मुझे 100 रुपए में मिल जाती तो मैं कहता हाँ हाँ अब यह security is under price बस वही बात है तो यह लिखा इस तरह से निकलेगा यह सब लिखा हुआ है ठीक है अब theoretical प्राइस जादा मतलब यह जादा है इससे तो security is under price ठीक करेंट market price अगर theoretical price कम है तो security is over price खरीदो मत अगर बराबर है तो इसको क्या बोलते है correctly price do nothing we like सकते है या should we buy लिख सकते है कोई दिकत नहीं सिर्फ एक ही question उठाया है बेकार में जादा टाइम पास क्यों करें लिखा विवेक is holding 1000 shares of the right choice limit current rate of dividend paid लिखा मैंटे dividend paid मतलब डीजी रोग पाच रुपा एंड़ा सेयर अभी कितने कभी करा है पचास रुपाइब हाविवर स्यावन factors are likely to change during the course of the year अभी existing situation यह है पर कुछ factor change हो के तो यह हो जाएगी खैठे कोई दिक्ट की बात नहीं है बताए यह वेक को buy करना चाहिए hold करना चाहिए या base देना चाहिए शिया तो सर सबसे पहले तो आपको theoretical price निकलना पड़ेगा उसके लिए हमें RE निकलना पड़ेगा यह के निकलना पड़ेगा तो देखो के निकला है 14 14 किया है बिटे रिस्क फ्री रेट बीटा दिखना 1.2 मार्केट रिस्क प्रीमियम दिया तो यह निकल गया और इसी तरह से इसका भी के निकल गया उसके बाद मैंने पीजीरो निकला डीजीरो वन प्लस जी के मैंने जी और यह आंगया फ्रीटिकल प्राइस 27 जबकि करेंट मार्केट प्राइस कितना पचास विवेक आपने जो शेयर आपने जो होल किया है उसको अगर आप होल करोगे existing situation के हिसाफ से तो आप बरबाद हो जाओगे क्योंकि उससे maximum एक शेयर पर 27 रुपए मिलेगा जबकि आज शेयर की कियमत कितनी है 50 रुपए तो सुनो जो आपके पास है सब बेच दो क्या मतलब महगे में बेच रहा है लेकिन रिवाइज सिनारियों के हिसाब से विवेक आप होल्ड करके रखिए क्योंकि आप अगर होल्ड करते तो 57 कमाऊगे 57 उसका present value आप समले जबकि बेज़ों के से 50 होल्ड करके रखिए और खरीद लीचिया कर लगता है तो बस यह हैंस विवेक शुद नौट होल्ड और रिवाइज सिटुवेशन करेंट मार्के प्राइज देटिकल प्राइज में शेरा अंडर प्राइज और विवेक शुद रूड और वाय नूश्य शेर बस कुछ भी नहीं है कितना पॉइंट हो गया 6 लास्ट पॉइंट सेवन चलो देखते हैं क्या हमें इसमें कैलकुलेट करना है कौन-कौन सा रिस्क टोटल रिस्क, सिस्टेमाटिक रिस्क और अंसिस्टेमाटिक रिस्क टोटल रिस्क किस-किस को मिलकर बनता है सब टोटल रिस्क, सिस्टेमाटिक रिस्क और अंसिस्टेमाटिक रिस्क ठीक है सिस्टेमाटिक रिस्क का फॉर्मला क्या है बिटे एक बाद बताओ मालनो मेरी कंपनी का बीटा है टू और इस्टेंडर्ड डेवेशन ऑफ मार्केट है दस पर्शन इसका मतलब और कोई अंसिस्टेमाटिक रिस्क नहीं है तो अगर मैं कहता हूँ कि मेरा जो सिक्यूरिटी है वो चैंज होगा अगर मार्केट दस पर्शन चैंज होगा तो मेरी जो सिक्यूरिटी हो कितने पर्शन बीस पर्शन पर क्या इसमें अभी unsystematic risk हैं नहीं सिर्फ बात किसकी हो रही है systematic risk पर हमें ना मैं फिर से बोल रहा हूं यह जो काम करना होता है किसमें करना होता variance में करना होता है इसलिए formula बन गया beta square standard deviation of market square वैसे तो ऐसा होता beta standard deviation of market अब इसको square करना करना पड़ेगा multiply तो इसको ऐसे ऐसे अलग कर सकते ना तो वह किया यह किसका formula है यह हो गया sir systematic risk it means अगर market 10% से गिरता है तो बोलो आपका जो security कितने परशन से सर 20% से लेकिन गिरा 25% से तो जो 5% है 5% वो किसकी वज़ा से वो company का internal factor जिसे मैं क्या बहूंगा unsystematic risk unsystematic risk बोलते है residual variance बोलते है random error बोलते है बहुत नाम इसका तो यह unsystematic risk हमें variance में ही दिखा सर यह हो गया division यह क्या है this is error error बोला जाए अलब error का square तो देखा जाए अगर formula wise बोलों तो total risk का formula बना beta square standard deviation of market square this is systematic risk और standard deviation of error term का square unsystematic risk एक example देख लेते है standard deviation of stock A दिख रहा है beta दिख रहा है standard deviation of market दिख रहा है standard deviation का मतलब होता है total risk तो total risk कोई बोलेगा तो 20% पर हमें ना यह variance में दिखाना होता है तो 20 into 20 to 400 percentage square systematic risk क्या हो जाएगा beta square standard deviation of market square तो यहां जाएगा 225 बताओ total risk कितना है 400 percentage square उसमें से minus कर देंगे 225 percentage square तो बताओ unsystematic risk कितना जाएगा 175 percentage square symbol था अच्छा अब आराम से जवाब देना अब सुनना सुनना इस concept सर्षिस्टमेटिक रिस्क divided by total risk क्या है इसका मतलब बेटे सोच के देखो इसका मतलब क्या रेशो देख रहा है ना आपको सर समझ में आ रहा जितना total risk है उसका कितना percentage कितना times systematic risk है suppose systematic risk है 225 percent और यह है 400 percentage square इसको पढ़ सकते हो क्या अगर इसको करूं 225 divided 200 कर देता हूं ना 200 200 divided by 400 कितना आ गया 0.5 इसका नाम बता सकते हो कि इसका नाम क्या है सर इसका नाम 0.5 0.5 को बोलकर बताओ क्या सर 0.5 का मतलब है कि systematic risk का आधा है सॉरी टोटल रिस्क का आधा है systematic risk यह बात समझे मैं यह क्यों समझा रहा हूं मैं इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि इस formula का यूज है systematic risk का formula क्या आपको पता है यस total risk का formula पता है कि यस अब यह जो beta square इसको तोड़ा गया अब बीटा का formula पता है कि यस standard division of x standard division of market into correlation और square है तो यहां क्या लग गया है और यह standard division of x square तो अब इन्होंने क्या किया यह काटा यह काटा कोई दिक्कत नहीं और यह कटा और यह भी कटा एक standard division तो सर्फाइनली फिर बचा किया आपने market से market को काट दिया अब मेरे पास क्या बचा है सिर्फ और सिर्फ यह बचा है square तो अगर देखो कि आप ठीक से तो यह बचा यह market से market कर गया सर्फ बचा कि सर्फ आर ही तो बचा है और x से x कट गया इट मेंस अगर मैं बोलो इस equation को तो बचा आर स्क्वेर का फोन systematic risk divided by total risk बाकी मैंने बहुत detail में करवाय हूं आपको तो अगर मैं इसको बोला जाता coefficient of determination अगर मैं बोलो इसका नाम है coefficient of determination अगर question by chance correlation दे दे correlation दे 0.5 यह 0.9 correlation दे दिया उसने 0.9 और बोले बताईए systematic risk total risk का कितना percentage है तो बिटे 0.9 मुझे square करना पड़ेगा तिक okay sir if correlation between the stock and market 0.8 its square 0.64 this is known as coefficient of determination it should that proportion of systematic risk r square means systematic risk is 64% of total risk तो यह formula आपको काम आने वाला यह formula कहां से डिराई हुआ यहां से डिराई हुआ थोड़ा सा plus minus अब चेक कर लेना बाकी class में कवर करवाया हूं ठीक है सर यह भी बास समझ में आगे चले अब ले लेजिए और इस्टेंड डेविशन मार्केट कितना है 10% इस्टेंड डेविशन अब इक स्टॉक 16% अंसिस्टेमाटिक रिस्क 4% काल्कुलेट बीटा सर तो बीटा के लिए हमको सिस्टेमाटिक रिस्क चाहिए तो सबसे पहले अब सोचना पड़ेगा अब सीधा कोश्चन ही होगा अब खेले कि कुछ plus minus करना पड़ेगा अब सोचू कि क्या दिया अगर मैं मैं कहता हूं टूर्टल रिस्क कैसी बनता सिस्टेमाटिक और अनसिस्टेमाटिक ठीक अगर अगर मैं नक्यों तो bliss का फोर्मूलव något लीशिस डिस्स्ट मैं है एक 16 to 16 flower लीखना पड़ेगा बीटा हमको नहीं मालुम पर यह को मालुम है क्या मार्कट का और यह भी हमको मालुम है क्या बीटा स्कूर निकल जाएगा इससे यस यह शनगल गया बीटाyu को कितना 2.4 ऑजिए आ गयाब काव बीटा बेहतरीं कोशन सिंसिंग figure वाल है और एक एक्जांपल बीटा दिया 1.5 इस्टेंड डाइविशन मार्केट दिया इस्टेंड डाइविशन और पिश्टॉक दिया calculate इस्टेंड मतलब unsystematic risk फिर से total risk is equal to systematic plus unsystematic अब total risk है हमारे पास yes 18 percentage square क्या बीटा भी है yes sir sir मतलब यह आगया systematic risk यह आगया टोटल इस्टोटल में से systematic गटाओगे तो क्या जाएगा unsystematic का जाएगा clear okay sir अच्छा unsystematic risk हो तो गया यह तो final है बिटे पर कुछ कुछ लोग क्या करते बोले एक क्लाइन जादा लिख लो भाई पता पेपर में नंबर काट देगा तो दिक्कत है क्योंकि language इस तरह से दे रखिया है तो unsystematic risk भी मुझे उसी तरह से बताना पड़ेगा इस तरह से नहीं यह सब की सब किसमें दे रखा 10 percentage standard deviation दिया है और आपसे standard deviation मांग रहा है तो standard deviation ही बताना पड़ेगा चलो जी example number 3 correlation कितना 0.9 standard deviation मतलब यह हो गए total risk तो आपसे क्या मांग रहा है unsystematic risk तो अप एक बाद अगर मैं कहता हूँ total risk अगर मुझे पता लग जाए systematic risk तो क्या unsystematic risk निकल जाएगा यास correlation दिया तो उसका यूज करूँगा this is coefficient of determination यह किया यह किया यह कर दिया यह मालू में यह मालू में तो क्या निकल जाएगा systematic risk निकल गया और total risk है 400 उसमें से minus किया 324 तो 76% का square किया तो answer आजाएगा ठीक है यह तो already हो चुका है कि एक्जाम्पल नंबर 4 देखो expect return है आपके पास beta है from specific return total risk one by one solve करते हैं A में total risk ढूनना है B में total risk ढूनना है C में यह ढूनना है यह तो अब हम कैसे करें अब हमारे पास कुछ भी नहीं है हमें expected return ढूनना है एक बात है हमने किया है कुछ security market line को use करके अगर यह दिया रहता था तो हम क्या करते थे दोनों equation को use करके MRP निकाल लेते थे और risk free निकाल लेते थे वह काम कि एगा कितना है 18 तो 18 is equal to RF 1.2 बीट दो दिया है MRP ऐसे बी का 10 is equal to RF 0.5 MRP यह काटा बचा 8 इससे क्या निकल गया MRP और इसको put किया तो क्या निकल गया RF equation number one पर पूट कर दिया अब RF मालूम है आपको yes तो अगर मैं कहूं यह कैसे निकलेगा RF मालूम है 4.28 हम यह मान के कर रहा है कि यह hold good plus MRP मालूम 11.43 और बीटा तो दिया है 1.4 चेक करो कितना रहा है 11.43 इंटो 1.4 प्लस 4.28 अंसर आगे 20.28 पॉशन सेक्यूरिटी सी का काम खतम हो कहा है अब क्या बच्चा है हमारे पास security A का क्या निकालना हमको total risk अब पहले काम करते है security C का क्या हमको total risk मालूम है yes systematic risk मालूम है क्या unsystematic risk मालूम है systematic risk भी हो जाएगा तो हम standard division of market square निकाल लेंगे और एक बार market का standard division square निकला तो फिर तो फटा-फट से काम हो जाएगा कि टोटल रिस्क बीटा इसका वन पॉइंट फो यह निकल लिगा निये और यह तो दिया है तो standard division of market square निकल गया है यही तो चाहिए था मुझको अब इसके थ्रू में बाकी security को use करोगा मतलब अब stock एक क्या total risk निकल सकता है yes total systematic और unsystematic unsystematic दिया है 5 बीटा दिया है और standard division of market तो यह तो total risk निकल जाएगा और यह total risk निकल गया अब भई A B हो गए अब क्या बचा B B में भी वही चीज़े तो सारा काम वही होगा फिर तो इसमें तो मुझे समझाने क्या हो सकता नहीं यह आ गया है तो ओके सर आगे चलते हैं यह अच्छा है यह एक example है इसमें हमको निकलना है total risk systematic risk and unsystematic risk of portfolio सुना इस्टॉक एक्स वाइसटी बीटा इस्टेंडर डिविश्न आप मार्केट कैल्कुलेट्शन आप टोटल रिस्टिमेटिक अन्सिस्टमेटिक ओप इच स्टॉक हर एक इस्टॉक का निकलना है तोटल रिस्क तो यह क्या निकलना तोटल रिस्क तो दिया हुआ है बेकुफी वाली बात है ट्वेंटी आगे चारसों अच्छ इस्टॉक एक सिस्टमेटिक रिस्क निकल जाएगा कि यह बीटा दिया यह दिया तो सिस्टमेटिक रिस्क निकल जाएगा और चारसों मेंस करोगे तो यह कौन सा रिस्क आगया unsystematic risk, ऐसे ही किसको करोगे, stock y का करोगे, ठीक ही यह तो हो गया, calculate correlation between x and market, y and market, x और market, y और market, तो बीटा निकाला है, बीटा का फॉर्मरा, standard division of x, बिल्कुल, standard division of market, into correlation, तो correlation missing है, वो निकल जाएगा, बिल्कुछ सही, standard division of x, यह given है, तो यह निकलेगा, finally यह निकल गया, 0.75, इसी तरह से y का भी कितना निकला, 0.7, यहां तक कोई परिशानी है, कि यहां तक कोई परिशानी नहीं है, तो अब हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ है, इसी question पर बात करेंगे, सर, हमारे पास, यह तो पहले से information, इसकी अलावा, correlation है, correlation है, total risk of portfolio, नहीं, यह तो हमको चाहिए, बात करेंगे, हमारे पास correlation भी रखा हुआ है, ठीक, और साथ में सर, हमने यह भी निकाल के रखा, यह भी निकाल के रखा, अब बोल क्या रहा है, बोले, suppose we invest, 80% in x, 20% y, ठीक, 80% किसे में लगा रहा है, x, और 20% किसे में लगा रहा है, हम लोग, y, क्या मांग रहा है, सर, बोले, beta portfolio, weighted average beta, यार, यह तो बच्चो वाला question है, तो हमने क्या कर दिया, weighted average beta मार दिया, यह आ गया, weighted average beta 1.55, अब बोला, calculate total risk, systematic risk, unsystematic risk of a portfolio, portfolio, okay, sir, करे कैसे, portfolio का चाहिए, sir, हमारे पास portfolio का standard division है, क्या, है तो सही, portfolio का नहीं है, अलग-अलग stock है, sir, portfolio का beta तो है, हां, तो कि sir, उसको यूज कर सकते हैं, yes, तो systematic risk तो निकल सकता, yes, portfolio का beta square, standard division of market square, दोनों को multiply किया, तो यह आ गया, sir, यह आया, systematic risk of portfolio, अब सवाल है, total risk of portfolio कैसे निकलेगा, या unsystematic risk of portfolio कैसे निकलेगा, तो मैंने आपको बताया था, unsystematic risk क्या, दोनों का दिया हुआ है, yes, दोनों का निकला हुआ है, और मैंने आपको बताया था, unsystematic risk of portfolio is equal to, unsystematic risk of a square into weight of a square, plus unsystematic risk of b square into weight of b square, plus 2 into, 2 into, unsystematic risk of a into, ऐसा कहीं पढ़ा हुआ है, और last में क्या लिखते थे, correlation a, b, यही था, हाँ सर यह याद आया, this is standard deviation of portfolio, बिल्गोज सही बेटे, लेकिन एक बात समझने की कोशिश करना, वो ऐसे होता था, standard deviation of a, total risk होता था, total, जिसमें systematic, unsystematic दोनों, यहाँ सिर्फ किसकी बात हो रही, सिर्फ हो रही, unsystematic risk की बात, इसका मतलब समझ रहे हो, unsystematic risk के बीच में कोई correlation होगा, क्या, नहीं, correlation किसकी वज़ा से होता, market, मेरी बात, बिल्गोज धियान से मज़रा, CAPM में हमारा यह माना हो जाए, दो stock के बीच correlation होता है, दो stock के बीच correlation हो सकता है, पर यह किसकी वज़ा से होता है, market, market गरता है, तो stock A भी गरता है, stock B भी गरता है, market बढ़ता है, stock A और B के बीच में correlation किसकी वज़ा से है, market, पर वो तो किसकी वज़ा से, systematic risk, Unsystematic Risk तो एक में कंपनी में labor का problem है एक कंपनी में कोई problem नहीं तो इस कंपनी specific रिस्क में आप correlation नहीं सकते निकाली नहीं सकते अगर correlation 0 है तो मैं पिर से बोर रहा हूँ यह वाला part का तो काम खतम हो गया yes sir तो फिर तो यह वाला formula बना Unsystematic Risk का yes और वही किया है 175 अंसिस्टमेटिक रिस्क पॉइंट एट स्क्वेर तीन सो अठारा पॉइंट टू स्क्वेर और यह आ गया अंसिस्टमेटिक रिस्क फिर से बोल रहा हूं सर बहुत ज्यादा चर्चा में नहीं कर सकता मैंने प्लास में पॉट डिटेल में धीरे धीर वैसे अंसिस्टेमाटिक रिस्क पता है यास तो कया टूटल रिस्क निकल सकता है यस कर शतीया यह एक मैधण्स विक्राव पोलास जेंद करते हैं। 2 में चिलिलिट वाइड ये अमाज्ट इन्ट अबेड केसम चाहिए मॉाइक्स को सोर्हाई का मार्केट के साथ पर हमें कोड़ीचन कौन सा चाहिए X और Y का correlation चाहिए फिर से CAPM पे आ रहो CAPM का ये कहना है कि X और Y का correlation हो सकता है पर उसकी वज़ा क्या है बीच में है market X का market के साथ correlation है Y का market के साथ correlation है इसी वज़ा से दोनों का आपस में correlation है मतलब सर मतलब सी दी सी बात है हम एक formula समझ रहा है correlation XY ये कैसे निकलेगा correlation X है correlation Y है इन दोनों का multiply करेंगे तो ये आगया हमारा correlation XY यही तो चाहिए था बस फिर मेरा formula है MPT वाला MPT वाला formula यूज किया तो ये आगया total risk और systematic risk तो वैसे भी हम निकाली सकते systematic तो क्या जाएगा unsystematic answer एक ही आएगी आप ऐसे चलो चाहिए ऐसे चलो ठीक है तो अगर मैं कहूँ जी इसमें formula है तो formula तो है इसमें लेकिन मज़दार formula है question करने में मज़़ा भी आता जैसे ये हो गए correlation XY कैसे निकलेगा correlation XM correlation Y है और एक formula और एक formula जो काम आने वाला important formula ये formula आपको याद रखना covariance X है अभी मैंने क्या बताए correlation XY के बीच में क्यों हो रहा है क्योंकि correlation X का market के साथ है correlation Y का market के साथ है अब मैं क्या करूँगा covariance XY का एक formula design करने के कोशिश करूँगा क्योंकि ये आगे काम आने वाल है standard deviation of correlation लॉप notion every YE y我就 इसको इदा ले आ था correlation xy into zustेंड डिशनकी इस्टेंडर डिशन वाई और कॉलिशन xy कहां से आया बलें यहां से आया correlation X करूब के साथ correlation y करूफ़न करे से इसटेंडर डिशनऊ अब X इदा ले आया और standard deviation of Y वहीं रेल ही एसको अधर कर दिया, ठीक है, अब सुना बैटे सुना सुना सुना, अगर मैं आपसे बूलू, Correlation XM यह है यहाँ मार्केट से मल्टीप्लाई करता हूँ और यहां भी में मार्केट से मल्टिप्लाई कर देता हूं, मार्केट से मल्टिप्लाई किया, ठीक है सर, दोनों तरफ मैंने मार्केट से मल्टिप्लाई किया, मैं डिवाइड भी कर दूँगा, अलग बात, it means मैं आपसे बोल रहा हूँ अगर मैं यहां 3 लिख दूं divide में multiply में 3 लिख दूं तो कोई फर्क पढ़ने वाला है क्या नहीं सर इसलिए मैंने यहां नीचे standard division market और multiply भी standard division market से कर दिया तो कोई क्या फर्क पढ़ेगा नहीं सर ओके अब सुनना बिटे क्या यह वाला थोड़ा सा आपको कुछ यहां थें धीरे थिरे बात करतें यह वाला फॉर्मुला किस चीश का होता था इस्विटा का होता था गोट यह वाला फॉर्मुला सरी बीटा वाई हो गया और यह इसृंदेटilton आप इस मार्क variance of market ठीक डेरिविशन है डेरिविशन इस समय नहीं करना चाहिए आपको पर में डेरिविशन पर चला जाता हूं यह question उठाया हूं मैंने total risk, systematic risk, unsystematic risk ताकि एक बार हमारी practice हो जाए हाँ जी बच्चो यह question उठाया है मैंने systematic risk, unsystematic risk इस पर I study by a mutual fund has revealed the following data in respect of three securities ABC और correlation दे रखाया, correlation with index, सिर्फ PM क्या हूं कहा हूं कहा हूं P security and market यह एक्शली correlation का sign है the standard deviation of market observed to be 15% what is the sensitivity of return, sensitivity मतलब समझ रहे हो क्या होता, beta और peach stock with respect to the market, beta कैसे निकलेगा sir correlation दिया है, right, standard deviation of security दिया है, right standard deviation of market तो beta तो निकली जाएगा, बिलकुस ही, वैसे निकल होगा यह मालूम है, यह मालूम है, यह मालूम है, यह मालूम है, तो beta of a निकल गया, beta of b निकल गया, और beta of a, b, c, चलो, अब इसके अलावा, covariance among the various stock, covariance निमांगा, covariance a, b, a, c, b, c, covariance matrix से भी हो सकता है, मैं सीधा-सीधा, beta of a, beta of b, standard, ऐसा कुछ मैंने, अब भी just covariance का formula समझाया था, explain भी किया, derivation, तो beta पता है, तो beta को देखकर आपका, यह मालूम है, हमको यह मालूम है, यह हमारा है, तो यह निकल गया, यह निकल गया, यह निकल गया, यह क्या निकल गया, covariance, आगे क्या मांग रहा है, what would be the risk of portfolio, risk का मतलब total risk होगा, अगर, portfolio का risk मांग रहा, अगर यह equally, three stocks equally, मतलब, जो पैसा लग रहा है, वो equal, one third, one third, one third लग रहा है, तो portfolio का total risk बताइए, दो तरीके हैं, किस से करना है, किस से करना है, किस से, correlation वाले formula से कर सकते हैं, तो पहले मैं correlation निकालूंगा, अच्छ, covariance तो पता है, हो गया है काम, covariance पता है, अगर covariance पता है, तो फिर तो हमारा वही वाला formula लग जाएगा, यह वाला, A square, यह बनाया होगा नहीं, यह वाला formula, A square, weight of A square, यह वाला, covariance A, B, covariance A, C, covariance B, यहां मैंने square root नहीं किया, क्योंकि मैं standard deviation नहीं निकाल, उसने कहा है risk, तो यह risk निकल गया, और दिल कर रहा है, तो चलो standard deviation भी निकाल देते, क्या फर्क पड़ता है, और उसके बाद क्या माँगा है, बीट-off portfolio, तो बीट-off portfolio मतला weighted average, यह आगया, बीट-off, उसके बाद total risk, total risk तो अल्रेडी निकला हुगा है, total risk, systematic risk तो निकली जाएगा, बीट-off portfolio और standard deviation, variance of market, तो यह आगया मेरा systematic risk, total risk में से minus करूँगा, systematic risk, तो क्या आजाएगा हमारा, unsystematic risk of portfolio, खतम हुआ हमारा capital asset pricing model, कहाँ कहाँ से कैसे कैसे start हुआ है, सारे points आपको अच्छे से cover करने हैं बढ़े, CAPM में सबसे पहले हमने introduction किया था, उसके बाद सर हमने क्या किया था, उसके बाद हमने बीटा निकालना सीखा, calculation, characteristic line, ठीक है, उसके बाद हमने portfolio का बीटा निकालना सीखा, उसके बाद हमने बीटा management सीखा, बीटा management, जैसी बोलूँगा बीटा management याद आ रहा हैं चीए, हाँ यार वो risk free को लेगे, उसके बाद हमने देखा कि security correctly priced है या नहीं है, और alpha निकालना सीखा, alpha positive है तो negative है तो क्या है, उसके बाद फिर आगे बड़े हैं, और फिर हमने asset की price निकाला, और उसके इसाब से decide किया कि share खरीदना चाहिए कि नहीं, उसके बाद हमने पढ़ा last point, total risk, systematic risk, unsystematic, total मिला कि हमारे दो पार्ट हो चुके है, पहला modern portfolio theory और दूसरा capital asset pricing model, दो पार्ट हुए, अब बात करते हैं, part number 3, जिसका नाम है arbitrage pricing theory, APT बोलते हैं, arbitrage pricing theory, sir APT क्या, arbitrage pricing theory हाँ, और एक नाम इसका multi factors model, multi factors model का मतलब, बेटे CAPM, जो assumption लेता, CAPM, वो कहता है, कि RE निकलता है, यह expected return निकलता, RF plus, RM minus RF into beta, ठीक है, ओके, उनका यह कहना है कि, इस पर यह क्या है, बीटा मतलब होता है, economy, ठीक है, कैसे हुआ भाई economy, आप तो सिर्फ और सिर्फ सेंसेक्स या निफ्टी पर focus कर रहे हैं, कि सेंसेक्स बढ़ा तो इस पर क्या फर्क पड़ेगा security पर, आप सिर्फ सेंसेक्स निफ्टी पर क्यों focus कर रहे हैं, आप inflation rate भी देखिए, आप interest rate भी देखिए, कि inflation rate के बढ़ने से, security पर क्या फर्क पड़ेगा, आपकी company import export करती तो action rate की वजह से आपकी company पर तो ज़्यादा effect पड़ेगा, वो भी तो एक factor है, आप सिर्फ economy में सिर्फ census को count कर लिया, ऐसे नहीं हो सकता, it means arbitrist या multi factor model यह कहता है, कि आप जो निकाल रहे हो, यह जो risk premium है, इसको क्या बोलूँगा, risk premium, वो सिर्फ एक ही factor का क्यों देख रहे हो, और भी तो बहुत सारे factor हो सकते, उनको भी तो consider करना चाहिए, it means CAPM सिर्फ एक factor को देख कर, कौन सा factor, बीटा, जब की, जब की बीटा मतलब, यह अपना sensex वाग है, जब की, आरिविटर, APT बोलता, आप एक factor नहीं, आपको और इन्फलेशन, एक्शेंड रेट, इंट्रेशन, यह सारे factor consider करना पड़ेगा, और बोले, अब एक्वेशन आपका ऐसा बनेगा, RF plus, यह रिस्क प्रीमियम, इसको मैं बोलूँगा, factor रिस्क प्रीमियम 1, इन्टु बीटा 1, यह कौन सा है, यह इन्फलेशन है, ऐसी factor रिस्क प्रीमियम 2, बीटा 2, इस तरह सी यह एक्वेशन बनेगा, इस जितने भी, सर, factor कितने है, बस यह नहीं बताया, APT ने, इसलिए तो इसमें भी प्रॉब्लम, ओके सर, यह बात यहां लिखाएं, APT agrees with CAPM to the extent unsystematic risks get cancelled off and hence returns should only depend on systematic risk, ठीक है, However, APT criticized CAPM on the ground that true market portfolio does not exist proxies like sensex nifty, do not capture all systematic risk, APT जो कोशिस कर रहा हूँ, वो कर रहा, capture systematic risk with hope, कौन-कौन से factor, growth rate, inflation rate, interest rate, GDP, action rate, etc., पहले एक factor क्यों ले रहा है, सर, लेना तो सारे factors लीजिए, difference क्या है, पहले difference है, CAPM single factor model है, और APT multi factors model है, और formula, CAPM का ये था formula और यहां बहुत सारे factor आ जाएगे, एक example है, RF है, risk premium, inflation का, interest का, और action rate का, inflation का beta, interest का, और forex का मतलब action rate, अगर ऐसी company जो import-export करती है, तो action rate के change होने से, ऐसी company को तो ज्यादा effect पड़ेगा, तो यहां हो सकता beta 2 हो जाए, इट मेंस, बस banking company को interest rate change होने से ज़्यादा फर्क पड़ेगा, तो यहां beta change हो जाएगा, बस beta जहां change होगा, इट मेरी company में कौन सा factor जादा मुझे परिशान करेगा, अगर मेरा import-export का business है, तो यह वाले, ठीक है, तो आपको क्या निकालना, expect return किसकी साब से निकालना, apt, simple, 6, this, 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 यह आगे, apt के साब से expect return, और चलो, और एक example मैंने लिया है, factor sensitivity, यह बीटा 1, बीटा 2, मतलब factor 1, factor 2, यह यह, on fund कितना है, 4,00, और borrow किया, 1,00, किस पर risk free rate पर, तो चार और, यह इस टेक पर question मैंने करवाए हूं, 4,00, और 1,00, कितना हो, कि 5,00, आपने invest कर दिया, किस में, A और B में, किस proportion में, 3,00, तो, calculate factor sensitivity of portfolio, सबसे पहले तो हमको सर जी, क्या निकलना पड़ेगा, हमको weights, तो बोलो, borrow कितना किया था, 1,00, नीचे हमें सा, on fund रहेगा, तो यह minus में जाएगा, क्योंकि बोरो किया, A में कितना invest किया, 3 to 2 में, कितना रुपए, 5,00, तो, 5,00, 3,00, 3,00, तो, यहां 5,00, नहीं आएगा, यहां हमें सा, on fund रहेगा, तो, कितना जाएगा, 0.75, और यहां जाएगा, 0.5, अब हम काम कर सकते हैं, कि यस, तो, 1.5 into 0.75, 0.9 into 0.5, और, risk free का बीटा 0, तो मतलब भी नहीं है, तो यह आगया, first, ऐसी यह आगया, second, ठीक है, बस यह, यह important है, यार, कास आपको, मैं इसको ना, मेरा जो main lecture है न, original lecture, उसको अच्छे से देखना, मैंने समझाया हुआ, actual में, कि own fund क्यों नीचे आता है, आ आपको बस यह समझना पड़ेगा, weight निकालना सीखना पड़ेगा, यह लो जी, यह question, ट्रेक्टिस में आलगा, Mr. X, owns a portfolio with the following characteristics, security दे रखा है, A, B, A, security A, security B, यह security A का बीटा, यह security B का बीटा, और यह risk free का बीटा होता है, यह नहीं, expect return दे रखा, it is assume that security and return are generated by two factors model, yes, APT हो गए, if Mr. X has rupees 1 lakh, 1 lakh रुपए साथ, और short sell किया, 50 रुपार मतलब उधार लिया मान के से लो, तो 1 lakh खुद का था, 1 lakh to invest, 1 lakh रुपार था खुद के बास रखा भाई साथ, और 50 रुपार से उधार ले लिया, तो टोटल कितना ह और 1 lakh का आपने security A में लगा दिया, तो बताइए sensitivity of Mr. X, two factor, आपको beta portfolio का beta निकलना, पहले wait निकलने, यह है question, तो on fund है 1 lakh short sell किया, 50 तो टोटल हो गया, 1 lakh, A में लगाया है, 1 lakh divided by 1 lakh, 1.5, B में लगाया है, minus 50,5, और on fund से मतलब नहीं, इन दोनों को टोटल करोगे तो वह नहीं है, अब क्या करना, 0.8 into 1.5, ठीक, यह कौन किसका beta निकाल रहा हूं, मैं, factor 1, यह factor 1, अच्छा, factor 1 of portfolio, ऐसा बोला है कि भई, सुनो, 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 क्या बोला, sensitive, मतलब portfolio beta बोला, portfolio का beta, सुनना धियां से portfolio का beta, तो चलो, यह निकला portfolio beta number 1, 0.8 into 1.5, 1.5 minus, यह आगया, 0.45, ऐसी portfolio का beta number 2, यह निकल गया, यहां तक कोई समस्या क्या, नहीं, अब क्या बोल रहा, if Mr. X borrow Rs. 1 lakh, एक लाख रुपिया बोरो कर रहा, किस रेट पर risk-free से, एक लाख रुपे उधार लिया, and invest the amount he borrow, जो इसने बोरो किया, along with the original amount of Rs. 1 lakh, एक लाख रुपे उधार लिया, और original amount कितना है, एक लाख रुपे है, वो, आपने security A और B in the same proportion as described in part 1, बोले, part 1 में जिस तरह से described है, उसी तरह से, उसी proportion में आप, आगे वाला portfolio भी maintain कर रहा है, तो फिर से बताइए, sensitive, सबसे important क्या है, weight, अब समझ रहे हैं, यहाँ weight किसे लिए है, on fund कितना था, एक लाख, बोरो कितना क्या, एक लाख तो total मिलाकर कितना हो गया है, दो लाख, और weight तो हमने पहले ही निकाल लिया है, weight A का है, one point, और risk free का है, यही described है, यह कहां described है, यह हमारा point number one में described था, तो उसी weight में मैं काम कर रहा हूँ, एक लाख, यह वाली line important है वाई, यह वाला part अच्छे से करना, class regular class में देख लेना, regular class में थो slow चलेगा, पर समझ में आचाहिए कि बाद है, ठीक है सर, तो weight निकालते हमेसा on fund नीची होगा, on fund एक लाख रुपए, तो 3, minus 1, minus 1, तो बस, यह factor 1, portfolio बीटा 1, answer कितना जाएगा, 0.9 portfolio बीटा, कितना जाएगा, 0.6, simple है, okay सर, और कुछ मांग रहा है क्या, हद हो गई, और भी कुछ मांग रहा है, point number 3 पूछ रहा है, 3 में देखूं क्या है, what is the expected return premium, मतलब सर MRP, market risk premium होता था था न वो, ओके, factor 2 का, और factor 2 का मुझे MRP निकालना, सुन नो बेटी, सुनो, question तो हुगा, यह लो, यहाँ देखना, 15% दिख रहा है सर आपको, yes, यह कैसे आया होगा 15%, मैं मान के चल रहा हूँ, APT hold good, sir, 10 risk free है, yes, into factor risk premium 1 into 0.8, बिल्कुल, factor risk premium 2 into 0.6, बिल्कुल, simultaneous equation से, 20%, 20%, 10 ठीक है, यह ठीक, simultaneous equation आपको पता है न, yes, sir, यह पहले भी हम कर चुके, कहां किया था, हमने security market line में, MRP निकालते थे, वही MRP निकाल रहा हूँ, मुझे से क्या मांगा, मुझे से यह मांगा, factor risk premium 2 निकाल, इसके बाद यह इसको equate करना पड़ेगा, तो मैंने multiply किया होगा, कि A को B से B को A से किसे नहीं, यह हम multiply किया, equation 1 को 1.5 से multiply कर दिया, और equation 2 को 0.8 से multiply कर दिया, तो अब यह कटने के लायक हो गया, difference आगया 0.5, यह कट गया, इधर आगया, तो FRP 2 आगया, 8.33% ठीक, ओके सर, प्रैक्टिश मैंने हुआ सकता, थोड़ा सा variation आएगा, उनका तरीका कुछ और है, हमारा तरीका कुछ और है, पर फिर भी, एक बार इस question को देख लेना अच्छाए, आगे चलते हैं, और यह question है, आप कर सकती हो, यह कुछ करना नहीं है, यह बीटा दे रखा है, आपको कुछ इंफोर्मेशन है, और रिस्क-फ्री रेट दिया, 9.25%, रिस्क-फ्री रेट दिया, 9.25%, रिस्क-फ्री रेट के साब से रिटन निकालना, expected value, in percentage, actual, expected, expected, हमने क्या सोचा था, actual क्या हुआ, तो सर इन दोनों का जो बीच का डिफ्रेंस है, इसको multiply किसे कर देंगे, बीट अस, यह question क्या सही है, यह question frame ही गलत तरीके से किया गया है, यह actual में question बनता ही नहीं है, पर उन्होंने का, क्या किया, expected value का, actual value से, minus करके answer निकाला है, और answer यह है, और इसको उन्होंने risk premium दिया, बनों, जितना change होगा, वह risk premium है, तो 7.7, 7-5.5, सुनना विटे, यह 7, यह वाला 7, actual, और जबकि expected कितना था, 5.5, तो inflation के expectation से ज़्यादा है, yes, question यह ambiguous है, सीदी सी बात है, यह question लायक ही नहीं है, मतलब कुछ भी logic के साथ question बनाया गया है, ठीक, यहाँ भी उन दोनों का difference into beta, यह सब किया, तो answer कितना आ गया, 17.4, बहुत अच्छा question यह पर सुनों बैटे, देखके चले जाना, पता लगा, बाद में दिक्कत हो जाए, चलो भाई, खतम, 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 कितना पाट हो गया, सर हो गया, MPT हो गया, इसके अलावा, इसके अलावा, इसका CAPM हो गया, good, इसके अलावा, APT भी हो गया, अब और कुछ है, और एक बचा efficient market hypothesis है, समझा रहा हूं, मतलब सर पार्ट नमबर, MIN फर को ऑाट बचाश इसद्टर Qa discour्या हो भी हो, मतल ए व दिक्टर ट खमें सके अपतों हो, इसके अलावा इसके आपतों हो, कि एफिशेंट मार्केट क्या होता है एफिशेंट मार्केट क्या होता है नहीं क्या होता था इसलिए क्योंकि सब्रिवीजन चल रहा है सर एफिशेंट मा मतलब परफेक्ट कॉंपेटिशन ऐसा बोले थे आप अभी थोड़ी दिर पहले ही हां बिलकुल सहीं और सहीं बोल रहा है इट मेंस कि यार हमारे यहां का शेर मार्केट ऐसा हो कि हम कुछ भी कर ले होता क्या है यार चार्ट जो देखते है न चार्ट उसको देखकर हमें सिगनल मिल जाता है कि हमें share खरीदना चाहिए, keep नहीं खरीदना चाहिए और उसको देखकर signal मिल जाए तो फिर S में कहेगा perfect competition कोई भी आकर फायदा उठा लेगा It means, जो market है वो efficient होना चाहिए मतलब कल क्या होने वाला हमको नहीं मालू market गिरेगा, market बढ़ेगा, क्या होना और efficient market में कितने टाइब के efficient market है आपके पास copy होगी, check करो, मेरे notes लिखे हुए है तीन टाइब के efficient market हुआ करते थे हुआ करते है, कौन-कौन से efficient market एक मैंने बताए strong form of efficient market दूसरा semi-strong form of efficient market और तीसरा weak form of efficient market और हमारे जो questions है, वो weak form of efficient market में बहुत सारे test है, पर उसमें से auto-correlation test है खुछ से कर लेना, correlation test है पर हमारे लिए काम की चीज़ है run test हमें इसमें क्या करना होता है, हमें test करना होता है कि जो market है, वो efficient है कि नहीं है sir, efficient है कि नहीं है, मतलब क्या आपको कुछ information देगा, मेरी बास समझना, question कैसे होता है कुछ information मिलती है और उस information को देखकर अगर आपने बता दिया कि यार यह तो indication दे रहा की price बढ़ने वाला है या indication दे रहा की price कम होने वाला है तो बस, ऐसा market, inefficient market होगा efficient market तो तब होगा जब उन चीज़ों को देखके उन information को देखकर भी आप पता न लगा पाओ कि क्या होने वाला है this is efficient market और वोई चीज़ आप से पूछेगा run test में क्या होता है run test में आपको बहुत सारा price दिया रहता है यह दो को बहुत सारा price है एक दस तीन दस यह कब का दिया रहता है यह पाश्ट का दिया रहता है पाश्ट अब बस मुझे कुछ चीज़े रहा run test क्या होता आपको पता में revision करवाना अठाइस सो से सत्ताइस सो असी हो गया price बोलो बढ़ा की कम हुआ सर कम हुआ कम हुआ तो माइनस का sign लगा देना फिर सत्ताइस सो से सर बढ़ गया तो प्लस का sign लगा देना यही सब हमको करना होता इट मिंस पहले आपको यही काम करना पड़ेगा आपको माइनस बढ़ा तो प्लस बढ़ा तो प्लस मायन术 फिर ती कि Travel और यह प्लस मायनस के संद शेंश से निकलेगा कि निकलेगा किया में आपको समझार। कि ये कब का है यह से पास्ट का पास्ट का और पास्ट का यह तो कुछी दिनों काप्राइज में वह सारी दिनों का पता लगाया और wow ऐसा था, प्लस, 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 माइनस, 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 प्लस, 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 माइनस, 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 इस तरह से मार्केट गया, अगर ऐसा हुआ होगा, प्लस, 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 माइनस, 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 प्लस, प्लस, तो क् हम अंदाजा लगा सकते क्या होने वाला बिलकुल लगा सकते कैसे अगर एक बार प्राइस बढ़ा प्लस हुआ इसका मतलब आगे भी आने वाले दो चार दिनों तक प्लस होगा अगर एक बार गिरा तो आने वाले दो चार दिनों तक गिरेगा तो कैसे से फाइदा उठा लेंगे सर्फ भाइदा इस तरह से इठा सकते जैसे ही यहाँ प्लस specifically क्या हुआ थ क्या कर सकती कूल है आप एक काम करो जैसीमै प्लस अगले दिन का होगया प्लस जैसे प्राइस बढ़ा तो भी शेयर खरीद दो खरीदो बढ़ने दो बढ़ने दो बढ़ने दो प्राइस बढ़ेगा और अगले दिन जासी माइनस हुआ उस दिन बेज दो सस्ते में खरीदा और मेंगे में बेज दिया क्या आप अनुमान लगा सकते हो कि आपको इंडिकेशन मिल रहा है यस तो सर एक साथ अब सुना ध्यां से ऐसे बताना यह बहुत सारी दिनों सरफ प्लस प्लस एक बार हुआ फिर मैंनस माइनस हए एक Stephen ठीक है यह दो रानं इसको रान गोलते फिर प्लस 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 यह हो गया तीन रान कि मैंस मैंनस में यह तो बताओ number of runs कम कब आएगे कम कब आएगे जब ऐसा होगा जब भी साइन चेंज होगा ना उसको हम run बोलेंगे साइन चेंज हो रहा है जैसे प्लस प्लस से क्या हो गया माइनस यह प्लस से क्या हो गया माइनस तो इसको यह को पता है तो कोंचन यह है कि मैं आपको कुछ इनफोर्मेशन दे रहाए उर ऐसे आ रहा है मारकेट गर्षस प्रूस जाहा धिन得 भी दहें माइस माइर बहुत ज़्यादा दिन 403 फिर ज्यादा दिन 303 फिर प्लस तो नंबर अवरतर कमाई ईगे की ज्यादा सरह कम आएगे कुए फ्लक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् सोचो बेटे, पहले प्लास हुआ, मतलब बढ़ता है, फिर अगले दिन गिरता है, फिर बढ़ता है, फिर अगले दिन गिरता है, तो बस अब फायदा उठाओ, जैसे गिरा शियर खरीद लो, फिर अगले दिन प्लास हुआ तो बेज दो, फिर गिरा तो फिर खरीद लो, फिर number of runs जादा है तो ऐसा market inefficient अगर number of runs कम है तो ऐसा market inefficient अगर number of runs average है ऐसा market efficient market फिर पता नहीं लगा पाओगे यही कुछ हम कर किये थे और detail में हमको समझना है detail में समझना है तो मेरा इसका lecture तो पक्का मेरे description में आपको मिलेगा मिलेगा चलो भई काम पर आजाते तो सबसे पहले मेंने क्या किया है सबसे पहला है हम लोगों ने क्या किया n1 निकाला ओफ शेट अगर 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 कितने निकाले आठ सब एन वन क्या बतलब नमबर प्लस कितने बार प्लस हुआ गिल लो एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा यह आगा नमबर प्लस और एन टू निकाला मतलम नमबर ओफ माइनस ठीक अब हमें क्या हमें अब हमें यह देखना है कि रन ना तो ज़्यादा होना चाहिए ना तो कम होना चाहिए तो हमने एवरिज रन निकाला और एवरिज रन का फॉर्मूला प्लीज याद कर ले न डेडिविशन का टाइम नहीं है टू एनवन एनटू डिवादेड बाइनवन प्लस एनटू तो यह आ गया एवरिज रन 10.26 सर एवरिज रन 10.26 होना चाहिए ना तो इससे ज़्यादा ना तो इससे कम पर सीधा 10.26 बोलू तो यार एक ठिक सी मत करों थोड़ा रैंस तो देदो तो चलो थोड़ा सा रैंस द अगर इधर या इदर है तो कौं सा मार्केट इनफिशिंट पर थोड़ा सा डेविएशन भी तो चाहिए तो डेविएशन भी निकालना प्लेगा इस्टेंडर डेविशन अपरान और यह इस्टेंडर डेविशन अपरान u mu minus 1 mu का मतलब average into mu minus 2 n1 plus n2 minus 1 ये किया तो ये आ गया 2.06 मतलब 10.26 से 2.06 इधर 10.26 से 2.06 इधर और n1 plus n2 minus 1 कितना है 18 ये होता है degree of freedom range देखना पड़ेगा ना आपको और देखू रेंच दिख रहा है ये degree of freedom इस तरह से आपको दिया रहेगा आप टेस्ट कर सकते हो 5% पे भी और 10% पे और degree of freedom 20 वाला हमारे काम का नहीं हमारे काम का 18 वाला ये 18 कैसे आया n1 plus n2 minus 1 तो 2.101 ले लेना बोल रहा है 18 पे कितने परशन के लिए 5% के लिए और 10% के लिए 1.734 अब मैं समझा रहा हूं इसका मतलब ये अपर लिमिट दिया हुआ है अपर लिमिट एवरेस ये आया standard deviation उससे थोड़ा सा ज्यादा लेना पड़ेगा तो ये आ गया 14.59 अपर लिमिट और 5.93 अगर यहां रन आता है यहां तो फिर ये माना जाएगा कि ये market efficient market है तो यहां क्या है रन यहीं आ रहा है तो हैंस 5 level of significance the market is weak form of efficient efficient market जैसे 5% का किया वैसी कितने परशन का करना है पड़ेगा 10% का और वो भी अभी रैंज में ही आ रहा मतलब तो ऐसा market efficient market है रिवीजन करवा रहा हूं यार मैं थोड़ा सा ना फैस जाता हूं इसलिए फैस जाता हूं क्योंकि मुझे समझाना चाहता हूं मैं बहुत कुछ समझा दूँ आपको वाकी मज़ा जाएगा एक घंटा मुझे मिल जाए एक देड़ घंटा इसको समझाने के लिए बिलुकुल मज़ा जाएगा पर मैं मजबूर हूं मेरे हाथ बंदे हुए मुझे बहुत speed से चलना पड़ेगा वैसे भी काफी time हो चुका अब क्या वच्छा हुआ भाई बस लाश्ट वाउ सब पार्ट सीख दिख रहा है एक सार्प optimization model में नहीं करवा रहा हूं वह अटा दिया गया है a portfolio rebalancing is portfolio rebalancing का मतलब क्या हूता पें portfolio में इस एक शियर एक बाव तो कभी हम शियर को बढ़ा देते हैं कभी बाव cage 3 में जाता पड़ते और प्सीदी सी बात है आपको मेंनेäh पहले अगर आपको ऐसा लग रहा है कि market बढ़ने वाला है, तो लगाओ stock market में, अगर market कम होने वाला है, तो लगाईए आप bonds वगेरा में पैसा लगा दीजिए, it means मुझे क्या portfolio को हर बाई rebalance करना पड़ता, yes, portfolio rebalancing, तो लिखा as the name says, portfolio has to be rebalanced regularly as price keep on changing, we will discuss portfolio in two, theory or practical, there are three types of portfolio, rebalancing है, buy and hold strategy है, constant mix है और constant proportion portfolio, इसको हम CPPI बोलते थे, चलो जी, आजाते हैं, पहला कौन सा, buy and hold, दूसरा, constant mix और तीसरा, CPPI, buy and hold में कुछ करना नहीं है, मतलब भई ऐसा है कि आप खरीदो, stock, shares, bonds वगेरा, रहने दो पड़ा, एक साल बाद जो भी price होगी बेज देंगी, जो होगा देखेंगे, कुछ पैसा risk free में लगाई है, कुछ पैसा stock market में लगाई है, मतलब और चलने दो, लेकिन, constant mix में ऐसा नहीं होता, constant mix में होता है, अगर price बढ़ेगा, अगर share का price बढ़ेगा, तो बेचे, फिर share का price बढ़ेगा, फिर बेचो, सर इसका मतलब price बढ़ने पर बेच रहे हैं, हाँ बेटी, price गिरेगा, तो खरी देंगे, price गिरा तो खरी देंगे, बेटे वही है, price अगर गिरेगा, तो खरी देंगे, price बढ़ेगा, तो बेचेगे, वाव गिरा सस्ते में खरीधो, बढ़ा मेहगे में बेश दो, गिरा सस्ते में खरीदिए, मेहगा बढ़े, बस ये काम आप करते जाए है, ठीक है, it means, प्राइज गिरते जाएगा, तो आप बॉंड को बेशते जाएए और शेर में पैसे लगाते जाएए, प्राइज गिरने अगर मार्केट ऐसा हुआ गिरा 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 गिर तो आप बरबाद हो रहा है उदर बार्केट गिरते जारा गिरते जारा आप wanड से पैसे bank से bank बोलनों चलेगा bank से नगा कि्षिर Bir मार्क इसा लगा फिर गिर गाया फिर खरीदोगे स़ते में खरीदोगे महके में बेचोगे it means यहां अगर मार्केट ऐसा up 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 down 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 तो यहां worst performance होगा लेकिन मार्केट है up down up down तो best performance ठीक है यहां तक यह मैंना आपको बताया अच्छा floor है कि नहीं मतलब ऐसा क्या ऐसा एक दिन आएगा कि आप पुरी तरह से बरबाद हो सकते हैं क्या ऐसा भी दिन आ सकता हाँ अगर मार्केट डाउन होते जाएगा तो floor है नहीं में पूरा पैसा खतम हो जाना है ठीक है तो floor नहीं होता अप्षेंट जबकि buy and hold में कुछ करने की जरूत नहीं फ्लोर तो है क्योंकि bond में तो पैसा पड़ा है अगर share market पूरा भी गिर जाएगा तो भी bond में पैसा है और इसका media का या आपका average performance रहेगा ठीक है average performance रहता है इसका अब सुनो यहां से जबकि CPPI यह एक अलग है इनका यह कहना price बढ़ रहा है price बढ़ना तो शेयर खरीदो फिर price बढ़ना फिर share खरीदो और price गिरा एसिरई स्विकना है फायदा है जब मार्केट कैसा हो रहा है अब अस भॉर बढ़ा को खरीद रहा और बिट से 260 फिर सिरीगे अब और कॉरदा हो गया आप다 पॉर्ट federal और स्पॉलिए और इट मेंस ऐसे जाएगा portfolio और अगर market गी रहा तो भई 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 शेर market से पैसा लगाओ bank में जमा करो तो कुछ पैसा तो बचा लोगे इट मेंस इस तरह से जाता है इट मेंस बढ़ोगे तो बहुत speed से बढ़ोगे जबकि यह जो है लगा रहा है तो यह तो आपने पैसा बॉंड में लगा दिया बैंके में जमा कर दिया तो आपके पास जो पहले जादा था जो ज्यादा इस पिट से बढ़ता था तो तो कम हो गया तो आपका जो graph है वो ऐसा जाएगा याद रखना floor नहीं है बरबाद हो सकते हो यहाँ floor available है और यहाँ भी floor available है ठीक best performance, worst performance देख लेना भई इसको मैं करवाया हूँ class में इसकी भी class YouTube channel में डली हुई है description में check करो अब sir इस पर question कर लें किया यस ये question है Indra has a fund कितने रुपय है भई? 3 लाख रुपय 3 लाख रुपय का फंड है Indra के पास she wants to invest in share market with rebalancing target after every 10 days share market में पैसा लगाना और rebalance करेंगे हम portfolio को हर 10-10 दिन में rebalance करेंगे for a period of one month तक मतलब आज फिर 10 दिन बात फिर 10 दिन बात इस तरह से काम होगा अब भी nifty कितना चल रहा? 5, 3, 6, 2, 6 minimum nifty within a month 4, 7, 9, 3 हम को पता nifty गिरेगा पर हम जानते है कि कितने तक गिरेगा यह दे दिया she wants to know as to how she should rebalance her portfolio under the following situation according to theory of CPPI using two as a multi-factor अब सर इसमें होता क्या है? अब मैं आपको समझा रहा हूँ ठीक से समझा सबसे पहले अब सामने क्या नाम है भई इसका? इसका नाम देख लो इंदीरा के पास पैसा है कितना रुपा है इंदीरा का पास? तीन लाख रुपा है और वो हंसे बोल रहे हैं इंदीरा कि आप इसको manage किजे sir manage कहां करे manage आप चाहो तो bonds में लगाई है आप चाहो तो equity में लगाई है आपकी मर्जी पर मुझे guarantee दे दू कि इससे कम मत जाने देना मतलब ऐसा भी मत पूरा पैसा share market में लगा दिया और पूरा बरबाद ऐसा मत करना कुछ तो मुझे return मिलना चाहिए कुछ तो पैसा बचे में लगा floor बोलो floor आपको minimum कितना चाहिए बोले वो हम बताते हैं सुनना देते बिटे धियां से minimum कैसे निकल रहा बुले देखो निफ्टी अभी इतना है और इतना हो सकता एक मेने के अंदर उस हिसाब से निफ्टी 10% से down हो सकता है it means अगर मैं निफ्टी में भी पैसा लगाती तो मुझे 90% मिलता मिलता तो मेरा जो floor है तीन लाग का नभी दो लाग सत्तर हजार रुपए मुझे चाहिए it means आप तीस हजार रुपए बरबाद भी कर दो कोई दिक्कत की बात नहीं है पर दो लाग सत्तर हजार मुझे चाहिए चाहिए वापस अब लगा लो तीन लाग रुपए जहां लगाना है अब मैं सोचूँगा यार it means सामने वाले ने मुझे कितना रुपए फ्री ली अवे तीस दार तो चलो तीस दार लगाते पर मेरे मन में बात है तीस दार लगांगा पूरा तीस दार डूप जाएगा ऐसा थोड़ी ना यार सामने वाले परसन को तीस दार रुपए चाहिए ना मतलब दो लाग सत्तर अजार चाहिए ना तो चलो ना यार थोड़ा सा जादा लगाते है फ्लोर जितना पैसा अवेलिबल है खेलने के लिए तीस दार ना उसका डबल लगा देते एक मेंने बाद पुरा ही पुरा ही डूप जाएगा ऐसा थोड़ी आधा भी डूबेगा तो आधा तो मैं देही दूंगा ना लाख चालिस एवर रुपए बॉर्ण में लगा दिया कब आच यह फॉर्मर आपको याद रखना पड़ेगा अब क्या हुआ उसके बाद आज से दस दिन बाद निफ्टी कितना हो गया गिर गया 5122 हो गया मतलब 5 3 2 6 से 5122 अगर निफ्टी गिर रहा है तो मैं मान के यहां देखते हैं बोलो बिट्टे कितना था आपके पास 60,000 रुपए एकविटी में लगाया था एकविटी में उस समय क्या था निफ्टी 5 अब कितना हो गया यह तो यह आ गया इतमेंस एकविटी कम हुआ और इतना हो गया और बॉंड में तो कोई चैंज हुआ ही नहीं ह तो मिला होगा यहां इंट्रेस्ट की कोई बात नहीं लेखिए 2,40,000 तो उठ इस हिसाब से अब मेरे पास एसेट कितने का बचा है 2,9 अब फिर से मैं क्या करूँ फिर से री बैलेंसिंग करूँगा इसी फॉर्म लेके था एसेट से इतना 2,70,000 का फ्लोर है इट डबल मतल में आ रही है सर इसका मतलब आप एक्विटी से पैसा निकालोगे और बॉंड में लगाओगे हाँ सी पी पी यही तो बोल रहा है कि अगर एक्विटी गिरता है तो आप एक्विटी से पैसा निकाले स्टॉक से पैसा निकालो और बॉंड में लगा दो यहीं बात बाद के अगले 10 दिन बाद 20 वे दिन में फिर एक्विटी कितना हो गया 5122 से यहां तक फाइवन से 55426 यहां था इस पे अब हो गया 5539 तो एक्विटी का वैल्यू यह पॉंट्स का तो यह टोटल मिलाकर इतना इसमें से फॉर्मिल लगा इंटू-2 इटमेंस अब हमने इसा लगा देंगे बॉंट्स में इतना इटमेंस हम फंड ट्रांसफर करेंगे बॉंट्स तो इक्विटी 4502 सिंपल है कोशन मैंने करवाया हूं अल्रेडी बस और यह सायद इसका वीडियो भी डिटेल में डाला हुए एंड़ लास्ट कोशन हाँ यह कोशिन न है कौन्स्टमिका पॉर्ट्फफॉल्यों रेबैलेंसिस का वर्सिग है लिखा मश्ट सुनी दरे इस वर्किंग् यह कोश्टन तो यह वी कोश्टन है मेरे मतलबस लगभवक कोश्टन आपको मिल जाएगे यस यस पुरा कॉंसेप्ट मिल जाएगा में सुनिधी वर्किंग विद एम एमन सी एट मॉंबई सीज वैल वर्जेंट विद पॉर्ट्फोलियो मैनेजमेंट टेक्निक कहानी वहानी लिखी हुई यह बहुत सारी अब काम की चीज़ देखते हैं आपको मन्त दिखाई दे रहा है दिसमबर जैन फैर और एने वी का प्राइज दिखाई दे रहा है मन्त और एजम सुनिधी है इन्वेस्टें नोशनल इमांट कितना रुपए इन्वेस्टमेंट हो रहा है दो लाक एक्वली कुछ पैसा कहां लगाया है अपने एक्विटी में और कुछ पैसा कहां लगाया है कंजर्वेटिव पोर्फोलियो मतलब बॉंड्स में कब दिसमबर 2008 एंड टोटल पोर्फोलियो वाज बिंग री बैलेंस और री बैलेंस कब करना है सर री बैलेंस तब करना है जब नवी इंक्रीज हो जात कर लाए अच्छा यहां लिखा बॉजिए बाइन होल स्ट्रेटीजी भी ईट मेंस उसने दो इस्ट्राइटीजी एक साथ बोला है बाइन होल्ड और कॉंस्टेंट रेशी प्ला यह एन वी देख लेना यहां प्राइस दिया हुआ है एक टेबल में ही बनेगा यह बाइन होल्ड है और यह पूरा है कॉंस्टेंट ट्रेस ठीक है ओके साथ सुनों बाइन होल्ड में दो लाक रुपए आपने इन्वेस्ट किया है चालिस रुपए के हिसाब से दो लाक रुपए इन्वेस्ट किया है चालिस रुपए के हिसाब से ठीक है तो बस आपको कुछ करना नहीं है और यहां यूनिट का प्राइस कितना हो गया पचीस मतलब नंबर ओफ यूनिट से निकल जाएगा यहां दो लाक डिवाड़द बाइब बाइचालिस तो नंबर ओफ यूनिट से पाच हजार अब पाच्छार यूनिट कि कि हर एक लेवल पर बताते जाई बाइन होल्ड में आप कुछ नहीं कर रहे हो आपने एक बार यूनिट पर्चेस कर लिया कितना 5000 उनिट उसी को लिचेश गो रही है आप वेल्यु बताती जा रहा है इट ownsट मिक्स में एसा नहीं इट मिख में उसने बोला दोनों येगह एक वल पैसा लगी लागया ठीक है हमने बाइस में कितना रखा एक लागत इक विट्ट इमकित कितना हो गया 2,00,00 लेकिन हमने units जो purchase किया वो कितना units purchase किया 2500 units purchase कर लिया लेकिन जहां rate हो गया 25 रुपए है तो वहां हमारा bond का विली तो एक लाख रुपए है पर equity का value पच्छिस सो इन्टू पच्छिस 60 to 500 हो गया ओके तो टोटल हो गया 162,500 अब हमको आधा आधा करना है तो 162,500 divided by 2 तो यह 81250,81250 इसका मतलब सर यह हुआ कि हम लोगों ने bonds में से कुछ पैसा निकाल के equity में transfer किया आधा ही आज कितना निकाला एक लाख माइनस 81250,18750 और एक उनिट कितने के खरीदा पच्छिस का इट मेंस हमने यहां कितना यूनिट और खरीद लिया 750 और खरीद लिया तो पहले था 25 अब है 3250 इसका मतलब जिदर आप बरबाद हो रहा है जिदर वैल्यू कम हो रही तो आप एकविटी और खरीद रहा है हाँ यही तो था constant mix ओके सा फिर चले और अब rate कितना हो गया 36 रुपए rate हो गया और unit कितनी है 3250 तो अब देखो तो अब यह है आपका टूटल यह अब इसको आधा-धा कर लो 198 250 तो यह आगया divided by 2 सर इसका मतलब एकविटी से पैसे निकाल कर bonds में डालेंगे यह इसका मतलब सब्सक्राइब हम units बेचेंगे यह 11700,00-99125 हम units बेचेंगे कितने केसब इस 36 के इसके तो यह आगया इतनी units कम हो जाएगी इसमें से क्या हो जाएगा minus हो जाएग यह increase decrease हम तब करेंगे जब नवी पिछले नवी से 15% अप या डाउन हो तभी हम portfolio rebalancing करेंगे इस तरह से हम करते जाएंगे हम हमेशा एक बार चेक करेंगे उसके बार यहां लिखेंगे फिर equal करेंगे और फिर देखेंगे कि यूनिट्स पिछले यूनिट्स से बढ़ रहा है कि कम हो ठीक इस तरह से हम लाश्ट तक काम किये लाश्ट में buy and hold से answer आ रहा है portfolio rebalancing का method अच्छा है जरूरत नहीं है बस उसने बुला करके बता दीजिए यह हमने करके बता दीए इतना देर साथ देने के लिए thank you यह पाच पाट थे पाच पाट आपको करना है no doubt कोई सब्सक्राइब कि मेरा जो पढ़ाने का तरीका जो बच्चे मुझे जानते मैं इतना speed से नहीं पढ़ाता हूं अभी क्यों पढ़ा रहा हूं क्योंकि मैं अभी पढ़ा ही नहीं रहा हूं मैं करवा रहा हूं revision जिसको देखना है जो बच्चे होते हैं न सीधा सीधा इस class में आ सकते आ जाते हैं चलो revision में आ जाए कुछ बच्चे पहली बार जिनको portfolio का ABCD नहीं आता वो भी एक class देख रहे होगे तो सर जी ये class आपके लिए नहीं है हाँ आप चाहो तो check करने के लिए description में जो lecture डाले होगे एक पर भी click करोगे तो आपको समझ में आजाएगा कि actual में मैं कैसे पढ़ाता हूं इस वीडियो से आपको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा कि मैं कैसे बढ़ा था हूं तिक यह तुम्हें बस overview देते हुए चल रहा हूं थैंक्यू सो मच एक्जाम अच्छे से देना all the best अगला revision chances थोड़े से कम हैं थैंक्यू बाए बाए बाए